हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग? तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा चैप्टर। एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है Capital Budgeting. जैसे कि आपको पता है हमारे फाइनेंशियल मैनेजमेंट में तीन तरीके के डिसीजन होते हैं। फाइनेंशियल मैनेजमेंट में तीन तरीके के डिसीजन होते हैं। पहला हमारा होता है फाइनेंसिंग डिसीजन, एक होता है हमारा डिविडेंड डिसीजन, एक होता है इन्वेस्टमेंट डिसीजन। अब ये जो हमारा Capital Budgeting है ये इन्वेस्टमेंट डिसीजन है, तीसरे नंबर वाला डिसीजन है। वैसे इस लेक्चर में हम करने क्या वाले हैं, इस लेक्चर में कंप्लीट रिवीजन करने वाले हैं Capital Budgeting की, Capital Budgeting Decision की <coughs> कंप्लीट रिवीजन करने वाले हैं। यहाँ पर मैं एग्जांपल के साथ आपको क्विक रिव्यू दूंगा पूरे के पूरे चैप्टर का, जिसमें आपको ये सभी फॉर्मुलेशन, कॉन्सेप्ट्स, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं सभी के सभी सिंगल लेक्चर में आपके रिवाइज हो जाएंगे। ठीक है, बाकी ये कि पॉसिबल नहीं है, बाकी जो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस हैं वो पॉसिबल नहीं हो पाएंगे। वहाँ पर कुछ कुछ एग्जांपल्स मैं आपको विद अपना प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करवाने की कोशिश करूँगा जितने से मैक्स टू मैक्स हो पाए। ठीक है, <coughs> तो चलिए स्टार्ट करते हैं Capital Budgeting Decision. पहली बात तो जैसे मैंने आपको बोला कि हमारे फाइनेंशियल मैनेजमेंट में तीन तरीके के डिसीजन होते हैं। फाइनेंशियल मैनेजमेंट में तीन तरीके के डिसीजन होते हैं। पहला डिसीजन हमारा होता है फाइनेंसिंग डिसीजन। फाइनेंसिंग डिसीजन में क्या होता है कि हमें फाइनेंस कहाँ से लेना है, किस रेट पे लेना है, मतलब कौन सा जो फंड्स रेस करने का जो सोर्स है वो कौन सा हमारे लिए अच्छा है। डेट से लेना चाहिए, इक्विटी से लेना चाहिए, डिबेंचर से लेना चाहिए कि लोन से लेना चाहिए। इक्विटी में आ गया प्रेफरेंस से लेना चाहिए, प्रेफरेंस से लेना चाहिए, इक्विटी से लेना चाहिए या इंटरनल सोर्स से ही <coughs> वहाँ से ही जनरेट कर लेना चाहिए। ठीक है, और दूसरा डिसीजन होता है डिविडेंड। डिविडेंड डिसीजन में हम लोग क्या करते हैं, डिविडेंड देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए, जिसके लिए आपको पता है हमारा एक चैप्टर है इंपॉर्टेंट जिसका नाम क्या है, डिविडेंड पॉलिसी। उसमें हम लोग क्या पूरे चैप्टर में कंसीडर करते हैं, पूरे चैप्टर में हम लोग यही डिस्कशन करते हैं कि क्या हमें डिविडेंड देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए। अगर देना चाहिए तो इक्वल टू the EPS देना चाहिए या फिर उससे कम देना चाहिए, है ना। उसके बाद इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट डिसीजन भी <coughs> सॉरी इन्वेस्टमेंट डिसीजन में हम लोग ये देखते हैं कि हमें इन्वेस्टमेंट जो करनी है, जैसे कि ये चैप्टर है हमारा Capital Budgeting, इन्वेस्टमेंट करने के लिए हम लोग मैनेजमेंट क्या है डिसीजन लेती है। डिसीजन किस चीज़ का लेती है कि मान लीजिए हमारे पास चार प्रोजेक्ट के प्रपोजल्स हैं ए बी सी डी। अब ए बी सी डी में से कौन सा प्रपोजल हम हमें एक्सेप्ट करना चाहिए, वो हमारा क्या है, इन्वेस्टमेंट डिसीजन है। ठीक है, उसकी हम सभी जो भी डिटेल है उसको हम कंपेयर करेंगे और डिसाइड करेंगे कि ये प्रोजेक्ट लेना चाहिए कि ये वाला लेना चाहिए। ठीक है, हमें अपनी हमारी जो बिजनेस एंटिटी है उसके according most suitable, most profitable, most beneficial project कौन सा है वो हमारा आ जाएगा इन्वेस्टमेंट डिसीजन में। ठीक है, इसमें बहुत सारे टॉपिक्स आएंगे, <coughs> वन बाय वन हम एक एक करके डिस्कस करते जाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले पहले मैं आपको कुछ जो टर्मिनोलॉजीज़ हैं यहाँ पर इस्तेमाल होती हैं बार बार, पहले हम उसका यहाँ पर फटाफट क्विक रिव्यू लेंगे। सबसे पहले एक टर्म जो है पूरे चैप्टर में बहुत यूज़ होती है जिसका नाम क्या है, C F A T. Full form क्या है, cash flow after tax. Cash flow after tax. अब ये कैसे आएगी, सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, एनुअल इनफ्लोज, उसमें से माइनस करेंगे एनुअल एक्सपेंसेस, माइनस करेंगे डेप्रिसिएशन, ये क्या आ जाएगा, ये हमारा आ जाएगा प्रॉफिट बिफोर टैक्सेस। ठीक है जी, इसके बाद हम टैक्सेस लेस कर देंगे, ये हमारी वैल्यू जो आ जाएगी क्या आ जाएगी, profit after taxes, that is PAT. ठीक है जी, इसको क्या बोलते हैं हम, पैट। अब इसमें हम लोग ऐड कर देंगे डेप्रिसिएशन। ये जो वैल्यू आती है इसको हम बोलते हैं cash flows after taxes, that is C F A T. या फिर इसको और क्या नाम देते हैं, इसको हम और क्या बोल देते हैं, कैश फ्लोज after taxes but before depreciation. ठीक है। अब हमारा जो चैप्टर है ये Capital Budgeting, इसमें मैं अगर बात करूं आपको पूरे चैप्टर में सभी जगह पर, सभी जगह पर <coughs> कंप्लीट चैप्टर में in all methods C F A T use होता है, C F A T use होगा, एक्सेप्ट एक, सिर्फ एक ही मेथड होगा, that is average rate of return, that is average rate of return. एक सिर्फ average rate of return method होगा जहां पर average rate of return method में सिर्फ क्या यूज होगा, पैट, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। बाकी सभी मेथड्स में क्या यूज़ होने वाला है, बाकी सभी मेथड में C F A T use होने वाला है। ठीक है, वो कैसे, अगर मैं बात करूं कि भाई एक्चुअली में यहाँ पर तक, यहाँ तक तो समझ आता है, एनुअल एक्सपेंसेस माइनस डेप्रिसिएशन, ठीक है, और ये आ गया पीबीटी आ गया, ठीक है, और फिर टैक्सलेस किए, पैट आ गया, यहाँ तक तो समझ आता है, अभी तक हम लोग यही करते आ रहे थे, है ना, <coughs> पैट करते आ रहे थे। अब यहाँ पर डेप्रिसिएशन ऐड करने का रीज़न क्या हुआ, डेप्रिसिएशन हमने क्यों ऐड बैक करी, इसका बच्चों रीज़न ये था कि जब हम इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेंगे, इन्वेस्टमेंट डिसीजन करेंगे, इन्वेस्टमेंट डिसीजन में क्या आ जाएगा कि हमें ये वाला प्रोजेक्ट लेना है या ये वाला लेना है, या फिर आप कह सकते हो इनफ्लोज को आउटफ्लोज के साथ कंपैरिजन करोगे, है ना, इनफ्लोज को आउटफ्लोज के साथ कंपैरिजन करोगे। जब आप इनफ्लो को आउटफ्लो के साथ कंपैरिजन करोगे, एक तरफ इनफ्लोज आ गए आपके, एक तरफ <coughs> आउटफ्लोज आ गए आपके, एक तरफ इनफ्लोज आ गए, एक तरफ आउटफ्लोज आ गए। अब आपने आउटफ्लो में कॉस्ट ऑफ एसेट तो ले ही ली, आउटफ्लो में कॉस्ट ऑफ एसेट तो ले ही ली है कि नहीं, आउटफ्लो में कॉस्ट ऑफ एसेट तो ले ही ली। अब इनफ्लो निकालते वक्त आप क्या कर रहे हो, एक्चुअली में डेप्रिसिएशन होती क्या है, एक्चुअली में डेप्रिसिएशन होती क्या है, एसेट की जो कॉस्ट है उसको यूजफुल लाइफ में एलोकेट करना, एसेट की कॉस्ट को उसकी यूजफुल लाइफ में एलोकेट करना, उसी को डेप्रिसिएशन बोलते हैं ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, एक तो हमने डेप्रिसिएशन कॉस्ट ऑफ एसेट हमने एज ए आउटफ्लो कंसीडर कर ली, दूसरा हमने डेप्रिसिएशन के रूप में इनफ्लोज निकालते वक्त, सी एफ ए टी निकालते वक्त, इनफ्लो निकालते वक्त वहाँ पर भी कंसीडर कर ली। इसका मतलब क्या हुआ, एक एक्सपेंडिचर को, एक अमाउंट को दो बार आपने क्लेम कर लिया। पहली बार कॉस्ट ऑफ एसेट के रूप में क्लेम कर लिया, दूसरी बार डेप्रिसिएशन के रूप में क्लेम कर लिया। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, डेप्रिसिएशन को एड बैक करते हैं। अब आप पूछोगे सर ले फिर तो <coughs> लेस क्यों किया, अगर करना ही था एड बैक तो लेस क्यों किया सर? बच्चों लेस इसलिए किया, लेस हम इसलिए करते हैं क्योंकि डेप्रिसिएशन जो है, चाहे वो as per the accounting standards हो, चाहे वो कंपनीज एक्ट 2013 हो, चाहे वो इनकम टैक्स एक्ट 1961 के अकॉर्डिंग हो, किसी भी जगह पर ये नहीं लिखा कि आप डेप्रिसिएशन क्लेम नहीं कर सकते, है ना। आप डेप्रिसिएशन कंपलसरी है रिकॉर्ड करना, आपको एज एन एक्सपेंसेस क्लेम करना ही होगा, रिकॉर्ड करना ही होगा, है ना। एज एन एक्सपेंसेस क्लेम करना ही होगा, रिकॉर्ड करना ही होगा। जिससे क्या होगा, एक्सपेंसेस क्लेम करने से आपका प्रॉफिट कम हो जाएगा, प्रॉफिट कम होने से आपका टैक्स कम हो जाएगा, है ना। प्रॉफिट कम होने से आपका टैक्स कम हो जाएगा, आपका टैक्स कम हो गया, मेन पर्पस पूरा हो गया आपका, है ना। टैक्स बचा के आपका इनफ्लो हो गया। देखा जाए टैक्स सेविंग इनडायरेक्टली है क्या, टैक्स सेविंग इनडायरेक्टली है क्या, इनफ्लो ही तो है, है ना। ये आपको आगे जाके काम आएगा। टैक्स सेविंग इनडायरेक्टली इनफ्लो ही तो है हमारा, ठीक है। <coughs> जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स है सौ रुपये, सॉरी इनफ्लो है दो सौ रुपये, एनुअल एक्सपेंसेस हैं एटी रुपीज़, डेप्रिसिएशन है ट्वेंटी, तो पीबीटी कितना हो गया हंड्रेड। मान लीजिए टैक्स रेट थर्टी परसेंट है तो सौ का थर्टी परसेंट थर्टी हो गया, तो पैट कितना हो गया सेवेंटी, ठीक है जी। और डेप्रिसिएशन वापस हम ऐड बैक कर देंगे, ट्वेंटी रुपीज़। तो देखा जाए सी एफ ए टी कितना हो गया, नब्बे रुपये हो गया। टैक्स टूक्स तो देखिए हमारी जेब में अभी भी कैश, नगद कैश कितना बचा है, प्रॉफिट नब्बे रुपये। चलो अब अगर हम, मैं आपकी बात मान लूँ कि भाई जो डेप्रिसिएशन है वो मैं क्लेम नहीं करना चाहता, लेस क्यों की सर, ऐड जब करनी थी तो लेस क्यों की, तो आपको दिखा देता हूँ इसका नुकसान क्या होगा। टू हंड्रेड रुपीज़ आपने क्या किया, वही इनफ्लो आ गया, एनुअल एक्सपेंसेस एटी रुपीज़, ये मैंने आपकी बात मान ली, डेप्शन नहीं ली, तो ये कितना हो गया, एक सौ बीस हो गया, ठीक है। और एक सौ बीस का थर्टी परसेंट प्रॉफिट बिफोर टैक्स कितना है, वन ट्वेंटी, इसका थर्टी परसेंट डेप्रिसिएशन हो जाएगा थर्टी सिक्स रुपीज़, ठीक है। तो ये कितना हो गया, एटी फोर। डेप्शन जब माइनस नहीं करी तो ऐड क्यों करेंगे, तो ये लो एक बाइट सरकार ने मार ली, गवर्नमेंट ने बाइट मार ली <coughs> उस अमाउंट के ऊपर जो अपने, अब ये जो बीस रुपये था इसकी कितने परसेंट डेप्रिसिएशन देखा जाए तो बीस रुपये आपका प्रॉफिट बढ़ गया, प्रॉफिट बढ़ने से आपका बीस रुपये के ऊपर तीस परसेंट टैक्स बढ़ गया। बीस का तीस परसेंट टैक्स कितना था, छः रुपये। अब आप देख ही लो इन दोनों के डिफरेंस में, इन दोनों के प्रॉफिट में डिफरेंस कितने का है, छः रुपये का ही डिफरेंस है ना, इन दोनों में छः रुपये का ही डिफरेंस है। तो इससे क्या हो गया साबित कि भाई डेप्रिसिएशन क्लेम करना बिजनेस एंटिटी के हित में है, फेवर में है, है ना, कोई गलत चीज़ नहीं है, अच्छी बात है, ठीक है जी। इसलिए हम लोग पहले डेप्रिसिएशन माइनस करते हैं टैक्स को सेविंग करने के लिए। टैक्स सेविंग आप <coughs> नोट लिख भी सकते हो यहाँ पे। टैक्स सेविंग एक्चुअली में क्या है, इनफ्लोज हैं, है ना, टैक्स सेविंग इनफ्लोज है, ठीक है बच्चों। चलिए ये हमारा अब आपको समझ आ गया सी एफ ए टी क्या होता है, कैश फ्लो आफ्टर टैक्स। अब इसमें मैंने आपको बताया दो चीज़ें आपको काम आने वाली हैं, एक क्या काम आने वाली है, पैट काम आने वाला है, ठीक है, एक काम आने वाला है सी एफ ए टी, ठीक है जी। अब मैं आपको बताया कि पूरे चैप्टर में आपको सी एफ ए टी इस्तेमाल होने वाला है, पैट एक ही मेथड में इस्तेमाल होने वाला है, वहाँ पे मैं आपको बता दूंगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं सेकंड टर्म के ऊपर। ये आपका पैट और इनडायरेक्टली सी एफ ए टी दो टर्म हो गए एक, एक में, ठीक है जी। दूसरा होता है सेकंड टर्म कैश आउटले।
कैश आउटले में क्या आ जाता है? कैश आउटले में एक तो कॉस्ट ऑफ मशीन आ जाएगा, कॉस्ट ऑफ एसेट जो हमने शुरुआत में खरीदी है, ठीक है। नंबर दो, कॉस्ट ऑफ वर्किंग कैपिटल, ये आपकी आ जाएगी। वर्किंग कैपिटल क्या है एक्चुअली में? <coughs> वर्किंग कैपिटल एक्चुअली में आपकी एक पैसा है जो मशीन के चलते चलते वही कैश फ्लो रोटेट होता जाएगा, है ना। वर्किंग कैपिटल क्या होता है? Current asset minus current liability is equal to working capital. ऐसा कुछ ही होता है ना, current asset minus current liability is equal to working capital, ठीक है। अब देखो कुल मिला के अगर मैं मैं आपको बात करूं, वर्किंग कैपिटल क्या था? जो day to day business proceeding में हमारा पैसा ब्लॉक हुआ हुआ था वो वर्किंग कैपिटल है, है ना। Day to day business proceeding में जो पैसा इस्तेमाल हुआ था वो वर्किंग कैपिटल है। <coughs> अब वर्किंग कैपिटल में वर्किंग कैपिटल में हमने क्या किया, जो पैसा हमारा आज लगा साल बाद वापस आ गया, फिर शुरुआत में लगा फिर आ गया साल बाद, मतलब क्या हुआ, वो रोटेट होता रहा, आता रहा, ब्लॉक होता रहा, आता रहा, ब्लॉक होता रहा। वो तब तक देखा जाए इनडायरेक्टली मार्केट में ही रहा जब तक वो हमारा बिजनेस चलेगा। मतलब वो पैसा इन्वेस्ट हो गया आज की डेट में, पर वो वापस कब आएगा? जब मशीन की लाइफ ख़त्म हो जाएगी, है ना, मशीन की लाइफ ख़त्म हो जाएगी। तो इसलिए आज के लिए तो आज के लिए तो वो पैसा लग गया ना, ठीक है जी, ठीक है सर। ये हो गया आपका कैश आउटले। चलिए नेक्स्ट टर्म हमारा क्या होता है, साल्वेज वैल्यू। ये आप लोग काफ़ी जगह पे पहले भी पढ़ चुके हो। साल्वेज वैल्यू क्या होता है? Salvage value means realizable value of asset at the end of its useful life. Realizable value of assets its useful life, मतलब आप कह सकते हो और you can say scrap value, scrap value. Asset की जो स्क्रैप वैल्यू है यूजफुल लाइफ ख़त्म होने के बाद वो कितने की बिकेगी, ठीक है जी, उसको हम क्या बोलते हैं, salvage value, scrap value, salvage value. एक और है term terminal inflow, terminal inflows. Terminal inflow क्या है? Inflows which can be recovered at the end of its useful life, or you can say useful life of project or asset। ठीक है जी, जो वैल्यू रियलाइज की जा सकती है एसेट की यूजफुल लाइफ के बाद। अब इसमें दो चीज़ें आती हैं, कौन कौन सी है? एक साल्वेज वैल्यू ऑफ मशीन, अब साल्वेज वैल्यू क्या होती है ये मैं पहले ही बता चुका हूँ, प्लस वर्किंग कैपिटल, है ना। जैसे मैंने आपको बताया कि वर्किंग कैपिटल क्या है, जो अभी पैसा लगेगा साल बाद आ जाएगा, फिर रोटेट करते करते देखा जाए बिजनेस में ही रहेगा, बिजनेस में ही रहेगा, बट वो एक्चुअली में रिकवर कब हो जाएगा? एक्चुअली में रिकवर तब हो जाएगा जब एसेट की लाइफ ख़त्म हो जाएगी, एसेट की लाइफ जब ख़त्म हो जाएगी। ठीक है जी, तो ये आपका क्या आ जाएगा, टर्मिनल इनफ्लो। ये बात अलग है, अब इसके ऊपर हम प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर भी लगाएंगे। अभी आपको प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर तो पता नहीं क्या होता है। चलिए अब अगला मैं आपको टर्म बताने वाला हूँ, कॉस्ट ऑफ कैपिटल। एक्चुअली में इसके बहुत सारे नाम होते हैं। कॉस्ट ऑफ कैपिटल बोल देते हैं, डिस्काउंट रेट बोल देते हैं, रेट ऑफ इंटरेस्ट बोल देते हैं।
रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न बोल देते हैं। ठीक है जी। Cost of capital, discount rate, rate of interest और required rate of return. Actually में ये होता क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, दिलचस्प है, इसलिए ध्यान से सुनिएगा। <clears throat> कॉस्ट ऑफ कैपिटल से मतलब होता है कि हमारा जो पैसा लगा हुआ है, हमारा जो पैसा लगा हुआ है उस पर रिटर्न कितनी आ रही है। हमारा जो पैसा लगा हुआ है उस पर हमें कम से कम कम से कम रिटर्न कितनी चाहिए, हमें कम से कम रिटर्न कितनी चाहिए। अब रिटर्न कितनी चाहिए का मतलब क्या है, हमारा खर्चा कितना हो रहा है। खर्चे से मतलब कॉस्ट ऑफ Finance है यहाँ पर। अब देखिए कोई भी बिजनेस एंटिटी होती है, या तो फिर उसके पास, अब हम मान के चलते हैं कोई भी बिजनेस एंटिटी जो होती है वो जीरो होती है, पैसा उसके पास हम मान के चलते हैं ही नहीं। अब आप कहोगे ऐसे कैसे हो सकता है सर, कैपिटल तो होती है। कैपिटल को हम क्या मानते हैं, लायबिलिटी। अगर कैपिटल फर्म की अपनी हो तो उसको हम लायबिलिटी साइड क्यों लिखें? डबल एंट्री रूल इसी सोच से ही तो बनाया गया है। <coughs> एक नई बिजनेस एंटिटी शुरू होती है, मान लीजिए एक छोटा सा आपने सोल प्रोप्राइटरशिप फर्म बिजनेस शुरू किया, अगर आपने वो भी शुरू किया, एक मैं मान लीजिए सोल प्रोप्राइटर बिजनेस शुरू करता हूँ, तो मैं वो एक लाख रुपए कैश लेकर आया बिजनेस में, तो उसकी क्या जनरल एंट्री होती है, cash account debit to capital, cash account debit to capital, cash asset side आ जाएगा, कैपिटल लायबिलिटी साइड आ जाएगी। देखा जाए इससे पहले बैलेंस शीट तो क्या थी, जीरो, ब्लैंक थी। मतलब बिजनेस एंटिटी के पास अपने आप में कुछ नहीं है, उसका खुद का कुछ नहीं होता है ना। और आपको पता है बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग बिजनेस और ऑनर दो अलग अलग पर्सन है, इसलिए आप उसको एक कैसे मान सकते हो, बिजनेस और ऑनर दोनों अलग अलग हैं, है कि नहीं। अब आपने कैपिटल बिजनेस में लेकर आए, अब कैपिटल हमने लाइबिलिटी इसलिए लिखा ना कि भाई बिजनेस की नहीं है, कैपिटल एक्चुअली में बिजनेस की है, पर वो पैसा तो किसी और बंदे का है ना, उस बंदे को हम लोग क्या बोल रहे हैं, कैपिटल बोल रहे हैं, है कि नहीं। <coughs> अगर यही पैसा किसी और से लिया होता, मालिक की बजाय, बिजनेस के ऑनर की बजाय किसी और से पैसा लिया होता तो वो लोन कहलाता। इसका मतलब है तो वो बाहर का पैसा ही ना। इनडायरेक्टली बेशक कैपिटल मालिक लेकर आया, ऑनर लेकर आया बिजनेस एंटिटी का, बट पैसा तो बिजनेस ने देना ही है ना उसको, तभी लाइबिलिटी के तौर तौर पे खड़ी हुई है। अब हुआ क्या, अब कोई भी बंदा जब कहीं पर पैसे लगाता है तो कुछ ना कुछ तो उम्मीद रखता ही है ना, है ना, कुछ ना कुछ तो उम्मीद रखता ही है। अब एज ए बिजनेस ऑनर, मैंने प्रोप्राइटर, मैंने बिजनेस में पैसा एक लाख रुपए लगाया, अब मैं उस बिजनेस से कुछ ना कुछ तो फल की उम्मीद करूँगा ना, है ना, कुछ ना कुछ रिटर्न की उम्मीद तो करूँगा। अब मैंने जो रिटर्न की उम्मीद करी है, मेरे पास रिटर्न आई है, रिटर्न आई है मेरे पास, या चाहिए मुझे कम से कम जो रिटर्न चाहिए, that is required rate of return, cost of capital, है ना, कॉस्ट ऑफ कैपिटल बोल सकते हो, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न बोल सकते हो, डिस्काउंट रेट बोल सकते हो। अब डिस्काउंट रेट एक्चुअली में क्यों बोला जाता है मैं आपको बताता हूँ आगे जाके, ठीक है जी। Required rate cost of capital actually में क्या होती है, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है कि इस प्रोजेक्ट से कम से कम इतना पैसा तो रिकवर करना ही करना है। अब देखो ना, आप लोग <coughs> कल को सीए बनते हो, कल को सीए बनते हो तो सीए बनने के बाद आपका, आपके मन में ये तमन्ना रहेगी कि भाई कम से कम मुझे इतना रिटर्न तो कमाना है, क्योंकि मैंने इतने साल मेहनत करी है, इतनी कड़ी मेहनत करी है, इतने ही मैंने अपने साल गलाए हैं लाइफ के, है ना, तो मुझे कम से कम महीने में इतनी कमाई तो रिटर्न तो आनी ही चाहिए, है ना। तो एक्चुअली में वो आपकी क्या है, cost of cost of capital है कि भाई आपने, आप अपनी वैल्यू डाल रहे हो कि भाई मुझे इतना रिटर्न रिकवर करना ही करना है। अब वो आपके ऊपर है, अब आप अपने आप से कितना एक्सपेक्ट करते हो। देखो ना, कहते हैं ना जितना गुड़ डालोगे उतना मीठा है। <coughs> तो गुड़ तो आपको ही डालना पड़ेगा। अब आप कुछ एफर्ट्स एक्स्ट्रा करो ना, उम्मीद करो कि मैं पचास लाख रुपए महीने के, दो करोड़ रुपए महीने के कमा लूँ, ऐसा नहीं होता होता ना, है ना। तो इसलिए रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, अब एक प्रोजेक्ट से आपको आठ percent required rate of return भी आ सकती है, एक से पच्चीस परसेंट भी आ सकती है, है ना, क्वेश्चन में दी हो सकती है। वो बिजनेस एंटिटी के ऊपर है, उनको लगता है कि भाई हमने रिस्क लिया है, हमें उम्मीद पूरी है कि इतनी हमारा खर्चा पड़ रहा है, कॉस्ट पड़ रही है कैपिटल की, तो उसकी ज़्यादा भी हो सकती है, है कि नहीं है। तो ये हमारा था कॉस्ट ऑफ कैपिटल और रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, ठीक है जी। ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कुछ अपने टर्मिनोलॉजीज थी, ठीक है। अब चलिए आगे चलते हैं, मेथड्स और टेक्निक्स, मेथड्स और techniques of capital budgeting decisions.
अब दो तरीके की टेक्निक्स या मेथड्स बोल सकते हो, अप्रोचेस, मेथड्स, टेक्निक्स, या आप क्या लिख सकते हो, बता सकते हो, कह सकते हो अप्रोचेस। दो तरीके की अप्रोचेस होती हैं, एक होता है ट्रेडिशनल अप्रोच, एक होता है आपका modern approach. Traditional approaches, modern approaches. Traditional approach में सिर्फ दो ही मेथड आते हैं, एक Simple Pay Back Period, दूसरा average rate of return method. ठीक है जी। दूसरा है मॉडर्न अप्रोच। मॉडर्न अप्रोच में क्या आ जाएगा? नंबर एक आ जाएगा discounted payback period, discounted payback period, net present value, Profitability Index, internal rate of return, replacement decision, cash cost equivalent method Cash cost unequivalent method. ठीक है जी, ये सात मेथड होते हैं हमारे मॉडर्न के, मॉडर्न अप्रोचेज में। <coughs> और आपको पता है जो नेक्स्ट चैप्टर हमारा है रिस्क एनालिसिस वाला, वो भी आएगा, वो मैं आपको अलग से करवाऊंगा। ठीक है, रिस्क एनालिसिस वो मैं आपको अलग से करवाऊंगा, उसमें आपको पता है चार से पांच टॉपिक आते हैं, वो बिल्कुल नए हैं आप लोगों के लिए, वो मैं स्टडी मटेरियल में से करवाऊंगा, आपको स्टडी मैट के अकॉर्डिंग करवाऊंगा, वहाँ पे बहुत अच्छा दिया हुआ है। ठीक है जी, ट्रेडिशनल अप्रोच, मॉडर्न अप्रोच, अब इन दोनों को ये नाम देने का कारण क्या है, पहले मैं ट्रेडिशनल अप्रोच में चलता हूँ। ट्रेडिशनल अप्रोच में हम लोग क्या लेते हैं, एक Simple Pay Back Period, एक एवरेज रेट ऑफ रिटर्न। पहली बात तो ट्रेडिशनल अप्रोच होता क्या है, ट्रेडिशनल अप्रोच से मतलब होता है जो हमारी पुरानी अप्रोचेज हैं। पुरानी अप्रोच क्या होती थी, without discount rate, without discount rate. Discount rate मतलब बिना इंटरेस्ट फैक्टर कंसीडर किए capital budgeting decision, that is traditional approaches of investment decision और traditional approaches of capital budgeting decision. ठीक है, ट्रेडिशनल अप्रोच, ट्रेडिशनल मतलब पुरानी अप्रोचेस थी, वहाँ पर इंटरेस्ट को इतना ज़्यादा अहमियत नहीं दी जाती थी। पर आज की डेट में आपको पता है मॉडर्न ज़माने में इंटरेस्ट फैक्टर बहुत एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है। इंटरेस्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है किसी भी Capital Budgeting या इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेने के लिए, है ना। डिस्काउंट इंटरेस्ट फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वो मैं आपको मॉडर्न जब अप्रोचेस करवाऊंगा तो वहाँ पे बताता जाऊंगा आपको। अब ट्रेडिशनल अप्रोच में जैसे मैंने आपको कहा, यहाँ पे हम इंटरेस्ट फैक्टर को बिल्कुल ही कंसीडर नहीं करते। ठीक है, ट्रेडिशनल अप्रोचेस में <coughs> बिल्कुल ही हम लोग कंसीडर नहीं करते किस चीज़ को, Time Value of Money को, मतलब डिस्काउंट रेट को, मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट को, मतलब डिस्काउंट फैक्टर को। चलिए ट्रेडिशनल अप्रोच पे आते हैं। अब ट्रेडिशनल अप्रोच में मेथड नंबर वन था हमारा Simple Pay Back Period.
Simple Pay Back Period. अब Simple Pay Back Period पहले बता देता हूँ होता क्या है। Simple Pay Back Period का मतलब होता है कि कितने सालों में लगाया हुआ पैसा वापस आ जाएगा। ठीक है। <coughs> Simple Pay Back Method जो है, पीरियड जो मेथड है, ये आपको बताता है कि आपका जो प्रोजेक्ट है, आपका जो इन्वेस्टमेंट है, आपकी जो मशीन है, आपकी जो एसेट है, ये लगाया हुआ पैसा जो है वो इतने साल में रिकवर हो जाएगा। Simple Pay Back Period का जो आंसर होगा, फाइनल आउटपुट निकल कर आएगा, वो आपको एक्सप्लेन करेगा कि भाई इतने सालों में लगाया हुआ पैसा वापस आ जाएगा। इसका मतलब ये हुआ, Simple Pay Back Period में जो मशीन जितना जल्दी पैसा लेकर आएगी वो उतना बढ़िया है। ठीक है जी, ठीक है, मैं आपकी सम अप करके भी बताऊंगा, पर मैंने आपको बता देता हूँ। अब आपको Simple Pay Back Period तो पता लग गया कि Simple Pay Back Period means <coughs> period in which period in which invested amount recovered. ठीक है जी, इन्वेस्टेड अमाउंट रिकवर्ड। अब एक्चुअली में Simple Pay Back Period के दो केसेस होते हैं। अब आप उसको दो तरीके से देख सकते हो। पहला तरीका क्या है? पहला तरीका हमारा ये होता है कि पहला है equal inflows every year. First case होता है कि अगर इक्वल इनफ्लो हो हर साल। दूसरा होता है unequal unequal inflow during the life of asset. ठीक है जी, unequal inflow during the life of asset. अब इसमें क्या होता है, एग्जांपल ले लेता हूँ मैं। मान लीजिए for example cost of asset है एक लाख रुपए, एसेट की लाइफ कितनी है? पाँच साल, और हमारा सी एफ ए टी कितना है? कैश फ्लो आफ्टर टैक्स, ये है मान लीजिए चालीस हज़ार रुपये, ठीक है जी, फोर्टी थाउजेंड रुपीज़। तो हमारा इसमें pay back simple simple pay back period कितना हो जाएगा, यहाँ पे क्या फॉर्मूला लग जाएगा, cash outlay divide by annual C F A T, annual C F A T, ठीक है जी। जब simple pay back period annual inflow same होगा, एनुअल इनफ्लो सेम होगा तो क्या हो जाएगा, cash outlay divide by annual C F A T. अब कैश आउटले कितना है, एक लाख रुपए divide by annual C F A T कितना है, चालीस हज़ार रुपये। तो इसका मतलब क्या हुआ, टू पॉइंट फाइव ईयर्स, ठीक है जी, टू पॉइंट फाइव ईयर्स, और you can say two years and six months, ठीक है जी, दो साल और छः महीने। ये तो केस वो था जब annual C F A T same रहता है। अब अनइक्वल, अनइक्वल में आप एग्जांपल ले सकते हो, क्वेश्चन वही है, मान मान लीजिए कॉस्ट ऑफ एसेट एक, एक लाख है, लाइफ ऑफ एसेट कितनी है, पाँच साल ही है। अब सी एफ ए टी मान लीजिए कैसे कैसे है, ये पहला साल है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, ये चौथा है, ये पांचवा है। <coughs> सॉरी, ये हम लिख लेते हैं इधर, इधर हम लिख लेते हैं यस, ये हमारा आ गया सी एफ ए टी। अब मान लीजिए ये है चालीस हज़ार, ये तीस हज़ार है, ये पचास हज़ार है, इधर तीस है और इधर बीस है, ठीक है जी। तो यहाँ पर अब आप सिंपल फॉर्मूला तो लगा नहीं सकते, सिंपल फॉर्मूला तो लगा नहीं सकते, कौन सा फॉर्मूला नहीं लगा सकते <coughs> कि भाई annual C F A T divide by sorry cash outlay divide by annual C F A T नहीं लग सकता ना, क्योंकि सी एफ ए टी जो है वो सेम नहीं है हर साल। तो यहाँ पर कौन सा फॉर्मूला मेथड लगेगा, कौन सी टेक्निक यूज़ करेंगे हम निकालने के लिए Simple Pay Back Period.
यहाँ पर आपको देखा जाए आपको करना क्या है, यहाँ पर सिर्फ आपको ये बताना है कि कितने साल में लगाया हुआ पैसा रिकवर हुआ है ना। तो आपको क्या करना है, इधर इधर आपको ईयर्स लिखते जाने हैं, इधर आपको सी एफ ए टी लिखते जानी है। कितनी रिकवर करनी है सी एफ ए टी, एक लाख रुपए, वन लाख रुपीज़ रिकवर करना है, है ना। एक लाख रुपए रिकवर करना है सी एफ ए टी। पहले साल में कितना आया, फोर्टी थाउजेंड, दूसरे साल में कितना आया, थर्टी थाउजेंड। अब देखा जाए दो साल में कितना रिकवर हो गया है, सेवेंटी। कितना और चाहिए, थर्टी थाउजेंड। तीसरे साल में थर्टी नहीं आया, तीसरे साल में कितना आया है, तीसरे साल में फिफ्टी थाउजेंड आया है। तो इसका मतलब है तीसरे साल, तीसरा साल पूरा नहीं लगा हमारा, हमारे तीस हज़ार रुपये रिकवर करने के लिए। थर्ड ईयर में हमें चाहिए कितना था, सिर्फ थर्टी थाउजेंड, पर इनफ्लो कितने का है, फिफ्टी का है। तो इसका मतलब है पूरा साल नहीं लगा होगा, कुछ महीने लगे होंगे। तो यहाँ पर हम लोग ले लेंगे तीस हज़ार, ये हमारा हो गया पूरा एक लाख रुपये, है कि नहीं। और यहाँ पर कैसे निकालेंगे, कितना रिक्वायर्ड था, रिक्वायर्ड था thirty thousand, required divide by actual inflow, actual inflow कितना था, फिफ्टी थाउजेंड। तो ये हो गया thirty thousand divide by fifty thousand, thirty thousand divide by fifty thousand, that is point six. तो ये आपका हो गया कितना, टू पॉइंट सिक्स ईयर्स। अब इसको और किस तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हो आप लोग, और टू इयर्स और पॉइंट सिक्स, पॉइंट सिक्स ईयर्स है तो इसको मंथ में कन्वर्ट करोगे, मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व कर दोगे, पॉइंट सिक्स इंटू ट्वेल्व कर दोगे ना, तो ये कितना हो जाएगा, सेवन पॉइंट टू मंथ्स। आप इसको राउंड ऑफ भी कर सकते हो, सेवन मंथ्स कर सकते हो, ठीक है जी, two years and seven months, ठीक है, मतलब दो साल सात महीने में लगाया हुआ पैसा वापस आ जाएगा, ठीक है जी। अब इसमें एक चीज़, ये आपका दो टेक्निक से ही, दो वे से ही आपको आ सकता है सम Pay Back Period का, Simple Payback का। तीसरे तरीके से कभी भी नहीं आएगा, ठीक है जी। तीसरे तरीके से, तीसरा तरीका होता ही नहीं तो आएगा कहाँ से, है ना। यही इक्वल इनफ्लो होगा या अनइक्वल इनफ्लो होगा। तो कहने का मतलब क्या है कि आप लोग इस तरीके से Simple Pay Back Period निकाल सकते हो। अब मैं आपको बताने जा रहा था कि शुरुआत में कि आपको डिसीजन कैसे लेना है। मान लीजिए डिसीजन आता है Pay Back Period में कि भाई कौन सी मशीन अच्छी है कौन सी बुरी है, तो डिसीजन क्या होगा, किस बेस पर होगा।
Higher the payback period, दो ही केस होंगे ना, एक हायर the Payback Period, एक लोअर the Payback Period. जितना ज़्यादा <coughs> लोअर Payback Period होगा उतना ज़्यादा एक्सेप्टेबल होगा, है ना, वो प्रोजेक्ट एक्सेप्टेबल होगा, और ये नॉट एक्सेप्टेबल, नॉट एक्सेप्टेबल और you can say not favourable, not favourable. यहाँ पे माना जाएगा कि भाई ऐसा नहीं है। अब मान लीजिए, चाहे ये मान लीजिए ये दोनों अलग अलग मेथड ही थे, सपोज करो दो अलग अलग मशीनें हैं, यहाँ पर दो साल छः महीने हैं, यहाँ पर दो साल सात महीने हैं, ठीक है। मान लीजिए दो अलग अलग मशीनें हैं, सपोज कीजिए, है ना, तो आप कहोगे कि ये मशीन ए वाली बढ़िया है, Simple Payback के अकॉर्डिंग मशीन ए वाली बढ़िया है। मशीन ए वाली बढ़िया क्यों है? क्योंकि ये ज़्यादा जल्दी पैसा रिकवर कर दिया, एक महीने पहले इसने जल्दी रिकवर कर दिया। और मशीन बी इसलिए बढ़िया नहीं है क्योंकि इसने एक महीना ज़्यादा लगाया है, है ना, इसलिए मशीन ए अच्छी है। अब बात आती है, अब देखो यहाँ पर टोटल इनफ्लो कितना हुआ, चालीस हज़ार इंटू पाँच दो लाख रुपये हुए। इसमें पूरी <coughs> एसेट की लाइफ में कितना पैसा रिकवर हुआ, दो लाख रुपए। और इधर मशीन बी में, मशीन बी में लाइफ ऑफ एसेट में कितना पैसा रिकवर हुआ, forty and thirty, seventy, seventy plus fifty, seventy plus fifty one twenty, one twenty plus thirty, one sixty, चालीस तीस सत्तर पचास सत्तर पंजा एक बीस, एक बीस और तीस, एक पचास, एक सत्तर, वन लाख सेवेंटी थाउजेंड होगा, ठीक है, वन लाख सेवेंटी थाउजेंड। अब देखा जाए मशीन ए ने ज़्यादा रिकवर किया है, तो हर हालत में होनी तो मशीन ए ही अच्छी चाहिए थी क्योंकि मशीन ए ने ज़्यादा रिकवरी की है। बट यहाँ पर जो डिसीजन लिया जाता है वो किस बेसिस पर, जितनी जल्दी जो मशीन पैसा रिकवर करके देगी वो मशीन उतनी अच्छी है, उतनी बढ़िया मशीन है वो, ठीक है जी। ये था हमारा Simple Payback Period. चलिए अब अगले पे आते हैं, नेक्स्ट मेथड हमारा, नेक्स्ट ट्रेडिशनल अप्रोच क्या है, average rate of return.
Average rate of return में क्या होता है, average return divide by <coughs> actually में जो फॉर्मूला होता है वो होता है नेट इन्वेस्टमेंट इंटू हंड्रेड, ठीक है। बट आपके आईसीआई के स्टडी मटेरियल में कई क्वेश्चन में लिया हुआ है और दिया हुआ है क्या, आप ये वाला फॉर्मूला भी लगा सकते हो, average divide by initial investment. पर कोई भी फॉर्मूला गलत नहीं है, मैं आपको क्लियरली बोल रहा हूँ, कोई भी फॉर्मूला गलत नहीं है, दोनों सही हैं, क्योंकि जो नया स्टडी मटेरियल है उसमें इनिशियल इन्वेस्टमेंट लिया हुआ है। इससे पहला जो प्रैक्टिस मैनुअल स्टडी मटेरियल था, ठीक है, उसमें हम लोग नेट इन्वेस्टमेंट भी लेते थे। चाहे आप बीकॉम की बुक में देख लीजिए, चाहे आप किसी और कोर्स में देख लीजिए, नेट इन्वेस्टमेंट ही लेते हैं, है ना। ये आपकी मर्जी है, दोनों ही सही <coughs> सही होंगे, ठीक है, दोनों ही बिल्कुल हंड्रेड परसेंट परफेक्ट हैं, ठीक है। चलिए सर, उसके बाद आते हैं एवरेज रिटर्न। ये पहली बात तो है क्या, एवरेज रेट ऑफ रिटर्न है क्या? यहाँ पर हम क्या निकाल रहे हैं, एवरेज रेट ऑफ रिटर्न कितनी आ रही है हमें इन्वेस्टमेंट से, ठीक है जी। यहाँ पे मैंने आपको बताया था हम एवरेज रिटर्न में क्या लेते हैं, एवरेज रिटर्न में क्या लेते हैं, sum of PAT divide by number of years. अब पैट बताने की मेरे को ज़रूरत नहीं है, पैट ऑलरेडी बता चुका हूँ, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है। टोटल हो जाएगा पैट का, मान लीजिए पाँच साल है तो पाँचों साल का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स का टोटल हो जाएगा divide by number of years हो जाएंगे, तो ये क्या आ जाएगा आपका एवरेज रिटर्न आ जाएगा। अब यहाँ पे पैट क्यों लिया, यहाँ पे सी एफ ए टी क्यों नहीं लिया, इसका कारण सर इसके पीछे ये कारण होता है <clears throat> कि जो हमारा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, यहाँ पर हम एवरेज रेट ऑफ रिटर्न निकाल रहे हैं, एवरेज रेट ऑफ रिटर्न, ठीक है। Average rate of return, average rate of return से मतलब क्या होता है, कि जो ऑन एन एवरेज हमारे पास जो हमने प्रोजेक्ट लगाया है उससे ऑन एन एवरेज रिटर्न कितनी आ रही है, उससे ऑन एन एवरेज रिटर्न कितनी आ रही है, है ना। रिटर्न का मतलब ही क्या होता है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ही होता है ना। प्रॉफिट, प्रॉफिट कौन सा, आफ्टर टैक्स ही, है कि नहीं। तो इसलिए यहाँ पर हम प्रॉफिट आफ्टर टैक्स लेते हैं। और <coughs> इनिशियल इन्वेस्टमेंट का मतलब या कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट जो भी आप लेना चाहते हो, net investment, sorry initial investment तो क्या है, जो कॉस्ट ऑफ मशीन है, दैट इज इनिशियल इन्वेस्टमेंट। और नेट इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या होता है, नेट इन्वेस्टमेंट से मतलब होता है कॉस्ट ऑफ मशीन या cost of asset minus salvage value, ठीक है जी, दैट इज नेट इन्वेस्टमेंट। उसको क्या बोलते हैं हम, नेट इन्वेस्टमेंट बोलते हैं, ठीक है जी। अब मान लीजिए यही क्वेश्चन को हम लोग क्या करते हैं, हम लोग किस तरीके से ए आर आर में निकालते हैं। सपोज कीजिए अब हमारा पाँच साल दिए हुए थे, one two three four and five, तो यहाँ पे आपको सी एफ ए टी गिवन था, है ना, सी एफ ए टी गिवन था ना, तो कितना कितना था, आ, ये था चालीस तीस पचास तीस बीस, चालीस तीस पचास तीस हज़ार और बीस हज़ार, ठीक है जी। अब एक तो आप आसान तरीके से क्या कर सकते हो, sum of C F A T कर दो, sum of C F A T सीधा ही उसमें से क्या कर दो, माइनस कर दो कॉस्ट ऑफ एसेट, क्योंकि डेप्रिसिएशन क्या है, डेप्रिसिएशन क्या है, एसेट को एलोकेट किया हुआ है पूरे पाँच साल में, है ना। यहाँ पे तो <coughs> क्या किया होगा, जब नहीं बोला हुआ तो समझ के चलते हो आप कि डेप्रिसिएशन का कौन सा मेथड है, डेप्रिसिएशन का कौन सा मेथड है, स्ट्रेट लाइन मेथड है। स्ट्रेट लाइन मेथड में आपको पता ही है हर साल डेप्रिसिएशन इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है। तो आपने क्या किया, कॉस्ट ऑफ एसेट को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, तो माइनस कर दिया क्या, कॉस्ट ऑफ एसेट।
तो ये आपका क्या आ जाएगा, जैसे हमारी जो सी एफ ए टी थी टोटल कितनी थी, forty thousand plus thirty thousand plus fifty thousand plus thirty thousand plus twenty thousand. तो sum of C F A T कितनी थी, वन सेवेंटी, और कॉस्ट ऑफ एसेट कितनी थी, एक लाख। तो पैट कितना हो गया, सत्तर हज़ार। अब इसको अगर मान लीजिए आपको हर साल अलग अलग भी निकालना है, कोई दिक्कत नहीं है, उससे भी निकाल सकते हैं। तो अब सी एफ ए टी और पैट में क्या डिफरेंस होता था sir? PAT plus depreciation C F A T होता था, पैट प्लस डेप्रिसिएशन यही होता था ना, पैट प्लस डेप्रिसिएशन ये हो गया सी एफ ए टी, है कि नहीं, सी एफ ए टी। अब एक्चुअली में उल्टा जाना है हमें, तो डेप्रिसिएशन माइनस कर देंगे। तो डेप्रिसिएशन कितनी है, कॉस्ट ऑफ एसेट कितनी है, one lakh, cost of asset कितनी है one lakh divide by life of asset five, तो हर साल की डेप्रिसिएशन कितनी हो गई, बीस हज़ार, ट्वेंटी थाउजेंड हो गई। तो forty thousand minus twenty thousand कितना हो गया, twenty thousand. Thirty minus twenty ten thousand, fifty minus twenty thirty, thirty minus twenty ten thousand, twenty minus twenty zero. अब आप टोटल करके देख लो, twenty plus ten thirty, thirty plus thirty sixty, sixty plus ten seventy thousand. तो लीजिए सम ऑफ पैट कितना हो गया, ठीक है जी, सम ऑफ पैट सेवेंटी थाउजेंड, ठीक है जी। अब हमारा एवरेज रेट ऑफ रिटर्न का फॉर्मूला क्या था, <coughs> एवरेज रिटर्न, एवरेज रिटर्न कितनी थी, seventy thousand divide by five, ठीक है जी। तो ये कितना हो जाएगा, फोर्टीन थाउजेंड, ठीक है जी। अब यहाँ पर इनिशियल इन्वेस्टमेंट और नेट इन्वेस्टमेंट सेम ही है, इसलिए क्या आ जाएगा, fourteen thousand that is average return divide by net investment कितनी है, वन लाख इंटू हंड्रेड, तो ये कितना हो जाएगा, फोर्टीन परसेंट। इसमें एक और होता है, ध्यान से सुनिएगा, ये तो बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसमें एक और चीज़ है जो एक्चुअली प्रैक्टिकली गलत है बट ली हुई है, average return on average investment, average rate of return on average investment.
ठीक है, इसमें क्या करोगे, एवरेज इन्वेस्टमेंट निकालने के लिए क्या करोगे, investment cost of net investment divide by two कर दोगे, या फिर initial investment divide by two कर दोगे, है कि नहीं। तो एवरेज रेट, एवरेज रिटर्न कितनी थी आपकी, fourteen thousand divide by average investment into hundred. अब मैं आपको एवरेज इन्वेस्टमेंट बता देता हूँ कि कैसे निकालनी है, बता तो दिया ही है। Average investment is equal to initial investment या net investment divide by two, that is fifty thousand. ठीक है जी, तो ये कितना हो जाएगा, fourteen thousand divide by fifty thousand into hundred, that is twenty eight percent. ठीक है जी, <coughs> ट्वेंटी एट परसेंट आपका क्या हो जाएगा, average rate of return on average investment. ठीक है जी, सिंपल था, बिल्कुल मज़ेदार। दोनों मेथड आपको ट्रेडिशनल अप्रोच के समझ आ गए। अभी तक हमारी ट्रेडिशनल अप्रोच हो गई, प्लस हमारी जो टर्मिनोलॉजीज थी वो हो गई, प्लस इन स्टार्टिंग हो गई। चलिए अब आते हैं फटाफट हमारी मॉडर्न अप्रोच पर। उम्मीद करता हूँ अभी तक अच्छे से समझ आ गया होगा। मॉडर्न अप्रोच में मैंने आपको बताया था कि भाई मॉडर्न अप्रोच में होता क्या है एक्स्ट्रा, कि मॉडर्न अप्रोच में हम लोग एक्चुअली में जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है that is discount factor, that is interest factor, वो कंसीडर करते हैं। Time Value of Money को कंसीडर करते हैं। जैसे कि आपको पता है सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है वो टाइम। अगर आप Time Value of Money ही कंसीडर नहीं करोगे तो आपका डिसीजन कंप्लीट नहीं होगा, है ना। आपने फाउंडेशन में पढ़ा ही हुआ है time value of money, simple interest, compound interest, है ना, <coughs> प्रेजेंट वैल्यू, फ्यूचर वैल्यू, सब कुछ पढ़ा हुआ है। इसलिए यहाँ पे मैं ज़्यादा टाइम नहीं लगाने वाला, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़बरदस्त तरीके से करवाया हुआ है मैंने। ठीक है, तो अगर आपको करना है तो Time Value of Money CA foundation का आपको इंट्रोडक्शन वाला कुछ पार्ट अपना आपको मिल जाएंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, है ना, वहाँ से देख सकते हो। तो Time Value of Money होता क्या था, या प्रेजेंट वैल्यू की अगर बात करें, यहाँ पर हमें प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर आना है, तो मैं आपको प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर ही डायरेक्टली बताता हूँ। यहाँ पे प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर बोलते हैं। अब मान लीजिए मैं आपको बोलूँ आज आपने मेरे से सौ रुपये लेने हैं, है ना, तो मैं आपको बोलूँ कि सौ रुपये आप मेरे से एक साल बाद ले लेना या दस साल बाद ले लेना, चलो सिंपल एक साल बाद ले लेते हैं, तो क्या आप मेरा प्रपोजल एक्सेप्ट करोगे? बिल्कुल नहीं सर, सॉरी। क्यों नहीं करोगे? <coughs> आपको कुछ रिटर्न तो मिला ही नहीं। जो पैसा आज सौ रुपया है, क्या वो एक साल बाद भी सौ रुपये होगा? या फिर आप उल्टे हिसाब से कह लीजिए, ये जीरो है, ये एक साल बाद है, <coughs> एक साल बाद आप मुझे सौ रुपये देने की कोशिश कर रहे हो, कह रहे हो, क्या ये सौ रुपया जो एक साल बाद मिल रहा है उसकी प्रेजेंट वैल्यू सौ रुपये है? बिल्कुल नहीं, है ना। ये जो सौ रुपया एक साल बाद मिलने वाला है, इसकी प्रेजेंट वैल्यू कुछ और है, that is a hundred future value of rupee hundred. Future value hundred rupees है ना, उसकी हमें हंड्रेड रुपीज़ निकालनी, प्रेजेंट वैल्यू निकालनी है, प्रेजेंट वैल्यू निकालनी है। तो इसका एक छोटा सा फॉर्मूला होता है, आप कैलकुलेटर पे कर लीजिएगा, one divide by one plus R the power N. ये आप कैलकुलेटर पे कैसे करोगे? वन, मान लीजिए रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, आर क्या है रेट ऑफ इंटरेस्ट, मान लीजिए रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है दस परसेंट। वैसे तो आपको पेपर में टेबल दिया ही होता है, पर फिर भी कैलकुलेटर पे आपको आना चाहिए। One divide by one plus rate of interest कितना है टेन परसेंट, टेन परसेंट मतलब ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो। तो ये आप वन डिवाइड बाई क्या करोगे एक्चुअली में one point one zero. One क्या है प्रिंसिपल, पॉइंट टेन क्या है इंटरेस्ट। <coughs> ठीक है, अगर मान लीजिए हम पहले, दूसरे या तीसरे या चौथे साल का मैं जानना चाहूँ तो आप कैलकुलेटर उठाइए मेरे साथ, one divide by one point one zero, फिर इक्वल का बटन दबाओगे, ये क्या आ जाएगा पहले साल का प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर zero point nine zero nine. फिर आप कुछ नहीं दबाओगे कैलकुलेटर पे, इक्वल दबाओगे पॉइंट एट टू सिक्स, फिर इक्वल दबाओगे पॉइंट सेवन फाइव वन, फिर इक्वल दबाओगे, मतलब जितनी बारी करना चाहते हो सिक्स एट थ्री। ठीक है, अब मतलब क्या है, ये जो सौ रुपये मुझे एक साल बाद मिलने वाले हैं उसकी प्रेजेंट वैल्यू सौ नहीं है, उसकी present value rate of interest अगर दस परसेंट है, अगर डिस्काउंट रेट, अगर कॉस्ट ऑफ कैपिटल दस परसेंट है तो कितना हो जाएगा point nine zero nine multiply by hundred, नब्बे रुपये नब्बे पैसे। मैं इसको राउंड ऑफ कर देता हूँ, नाइन्टी वन रुपीज़ कर देता हूँ।
अभी के लिए। मतलब जो हमें एक साल बाद एक सौ रुपये मिलने वाले हैं उसकी प्रेजेंट वैल्यू सौ नहीं है, उसकी प्रेजेंट वैल्यू असली कीमत नाइन्टी वन है, है ना। और अगर जो पैसा मान लीजिए ये एक सौ रुपये दो साल बाद मिलते हैं, अगर आप कहते हो कि सर मैं दो साल बाद सौ रुपये दूंगा आपको, तो उसकी प्रेजेंट वैल्यू सौ रुपये नहीं है, उसकी प्रेजेंट वैल्यू कितनी है, point eight two six into hundred हो जाएगा, that is eighty two rupees sixty paisa. Eighty two rupees sixty paisa is the present value of rupee hundred which would be recovered at the end of year two. ठीक है जी, जो दूसरे साल के एंड में रिकवर होगा उसकी प्रेजेंट वैल्यू इतनी है। तो ये है Time Value of Money. असली जो एक्चुअली में डिसीजन होता है, इन्वेस्टमेंट डिसीजन होता है, Capital Budgeting Decisions होता है, वो with Time Value of Money होता है, विद इंटरेस्ट रेट होता है। <coughs> ठीक है जी, तो आप इस तरीके से निकाल सकते हो। ठीक है, टाइम प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर बोलते हैं उसको, प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर। ठीक है, अब आगे चलता हूं मैं, ये आपका प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर हो गया। चलिए अब हम एक एक करके आगे अब थोड़ा सा स्पीड से बढ़ते जाएंगे। सबसे पहले मॉडर्न अप्रोचेज में discounted payback period. Discounted payback period और Simple Pay Back Period में सिर्फ इतना ही फ़र्क है, जो Simple पेबैक होता है उसमें डिस्काउंट फैक्टर कंसीडर नहीं होता, मतलब interest present value factor consider नहीं होता, पर जो डिस्काउंटेड पेबैक है उसमें discount factor, PV factor, interest rate, है ना, कॉस्ट ऑफ कैपिटल कंसीडर होगा, बस इतना फ़र्क है। ठीक है जी, ठीक है सर। चलिए फिर अब मैं आगे चलता हूँ। इसमें निकालने का तरीका वही है। अब आपको पता है यहाँ पे इक्वल इनफ्लो तो होगा नहीं, इक्वल इनफ्लो तो होगा नहीं। क्यों इक्वल इनफ्लो नहीं होगा? क्योंकि जब आप डिस्काउंट फैक्टर लगाओगे तो हर साल का चाहे बीस हज़ार रुपये इनफ्लो हो, चालीस हज़ार रुपये इनफ्लो हो, डिस्काउंटेड वैल्यू तो चेंज होती जाएगी ना, डिस्काउंटेड वैल्यू तो चेंज होती जाएगी। जैसे मैंने आपको बोला कि ये सौ रुपये है, पहले साल मान लो हर साल सौ रुपये हैं, तो पहले साल जो सौ रुपये आया उसकी प्रेजेंट वैल्यू कितनी हो गई, नब्बे रुपये नब्बे पैसे। दूसरे साल जो सौ रुपये आया उसकी वैल्यू कितनी हो गई, एट्टी टू रुपीज़ सिक्सटी पैसा। तीसरे साल जो सौ रुपये आया उसकी प्रेजेंट वैल्यू क्या हो गई, क्या हो गई, सेवेंटी फाइव रुपीज़ टेन पैसा। तीसरे साल जो सौ रुपये आया उसकी प्रेजेंट वैल्यू कितनी है, सिक्सटी एट रुपीज़ थर्टी पैसा। मतलब क्या हुआ कुल मिला के <coughs> जो सौ रुपये जो सौ रुपये एक साल बाद आया, दो साल बाद आया, तीन साल बाद आया, चार साल बाद आया, उसकी प्रेजेंट वैल्यू कुछ और हर साल होती गई, है ना। क्योंकि अब इसको प्रेजेंट वैल्यू पे क्यों लेकर आए, इसको प्रेजेंट वैल्यू पे इसलिए लेकर आए क्योंकि हम लोगों ने डिसीजन, डिसीजन कब लेना है? डिसीजन आज लेना है। और नंबर एक, आउटफ्लो आज है हमारे पास, आज का आउटफ्लो, ठीक है जी, और इनफ्लो भी आज का, इनफ्लो भी आज का ही लेंगे। आज का मतलब प्रेजेंट वैल्यू है ना, इनफ्लो भी आज का लेंगे और आउटफ्लो भी आज ही का लेंगे। <coughs> इसीलिए डिसीजन मेकिंग करने के लिए, एक परफेक्ट डिसीजन लेने के लिए हमें परफेक्ट फिगर्स चाहिए होंगी, परफेक्ट इंफॉर्मेशन चाहिए होगी, ठीक है जी। चलिए अब मान लीजिए वही क्वेश्चन हम लोग कंटिन्यू कर देते हैं। मान लीजिए कॉस्ट ऑफ मशीन है एक लाख रुपए है, लाइफ पाँच साल है और सी एफ ए टी कितना है, पहले साल पचास हज़ार है, फिर तीस है, फिर चालीस है, फिर तीस है, फिर लास्ट में पाँचवें साल का बीस हज़ार है, ठीक है जी। अब मैं इसको सही तरीके से लिखता हूँ क्योंकि इसमें आगे मेथड, अगले वाले मेथड्स भी मैं यहीं से ही करवाने वाला हूँ। तो चलिए ईयर्स आ गए, पहले पहला कॉलम ईयर्स का हो गया one two three four five. C F A T कितना है, fifty thousand, thirty thousand, forty thousand, thirty thousand, twenty thousand. Present value factor मान लीजिए डिस्काउंट रेट टेन परसेंट ही है, ठीक है जी, तो दस परसेंट पे कितना था, one divide by one point one zero, पहला नाइन ज़ीरो नाइन, फिर एट टू सिक्स, point eight two six, फिर पॉइंट सेवन फाइव वन, फिर point six eight three, point six two one. ठीक है जी। चलिए ये आपकी आ गई present value fifty thousand into point nine zero nine, that is forty five thousand four hundred fifty, thirty thousand into point eight two six, twenty four thousand seven hundred eighty rupees, forty thousand into point seven five one, thirty thousand forty rupees, thirty thousand into point six eight three, twenty thousand four hundred ninety rupees, twenty thousand into point six two one, twelve thousand four hundred twenty. ठीक है जी। चलिए अब सबसे पहले हम लोग करेंगे, ये प्रेजेंट वैल्यू आ गई पाँचों सालों का जो सी एफ ए टी था उसकी। ठीक है जी। चलिए जी, अब सबसे पहले Discounted Pay Back Period पे आएंगे। Discounted Pay Back Period में आपको पता है हम लोगों को करना क्या होता है, सिर्फ एक ही काम करना होता है कि जो <coughs> आउटफ्लो है वो कितने साल में रिकवर हुआ। तो पहले साल में ये आपके ईयर्स हो गए, ये आपके present value of C F A T बोलते हैं इसको। ठीक है जी, present value of C F A T हमने क्या लिखा है, प्रेजेंट वैल्यू। ठीक है, तो पहले साल की प्रेजेंट वैल्यू कितनी है, forty five thousand four fifty, forty five thousand four fifty. दूसरे साल की कितनी है जी, twenty four thousand seven eighty, twenty four thousand seven eighty. हमें चाहिए कितना, एक लाख, तो साथ साथ माइनस करते जाएंगे, one lakh minus forty five thousand four fifty और माइनस कर देंगे ट्वेंटी फोर सेवन एट्टी। अभी हमारे पास चाहिए कितना, <coughs> twenty nine thousand seven hundred seventy rupees. और तीसरे साल में जो रिकवर हुआ है उसकी प्रेजेंट वैल्यू कितनी है, थर्टी थाउजेंड फोर्टी रुपीज़, मतलब ज़्यादा ही है, मतलब तीसरे साल में ही सारा पैसा रिकवर हो जाएगा। कितना, twenty nine thousand seven hundred seventy rupees. तो टोटल कितना हो जाता है, वन लाख रुपीज़। ठीक है, अब सेम वही टेक्निक है वे सॉल्व करने का, twenty nine thousand seven hundred seventy divide by, ये क्या था रिक्वायर्ड, डिवाइड बाय एक्चुअल जो आया thirty thousand forty rupees, three double zero four zero.
तो two nine double seven zero divide by three double zero four zero, तो ये आ गया आपका पॉइंट डबल नाइन वन। तो ये कितना हो गया, टू पॉइंट नाइन नाइन ईयर्स, मतलब अप्रॉक्सीमेट थ्री इयर्स भी लिख सकते हो और थ्री इयर्स। ठीक है जी, ये आपका क्या आ गया, <coughs> Discounted Pay Back Period. ठीक है जी, चलिए बिल्कुल आसान था, वही टेक्निक वही है कि भाई जितनी जल्दी पैसा रिकवर होगा उतना बढ़िया है। Method number two, Profitability Index. Profitability Index क्या है एक्चुअली में, ये रेशो डिफाइन करता है कितना पैसा आया कितना पैसा गया, उसकी रेशो डिफाइन करता है। जैसे कि फॉर्मूला इसका है छोटा सा बिल्कुल, present value of cash flows, या फिर आप present value of C F A T भी लिख सकते हो, present value of C F A T divide by present value of cash outlay. ठीक है जी, present value of cash flows divide by present value of cash outlay. जैसे कि present value of cash outlay कितना है, वन लाख है, है ना। हमने आज मशीन खरीदी एक लाख रुपए की, तो present value of cash outlay कितना हो गया, वन लाख हो गया। तो present value of cash flows कितना हो जाएगा, ये हम इस सब का टोटल कर लेते हैं, forty five thousand four fifty plus twenty four thousand seven eighty plus three double zero four zero plus two zero four nine zero plus twelve thousand four twenty, तो ये होता है one lakh thirty three thousand one hundred eighty rupees. ठीक है जी, one lakh thirty three thousand one eighty divide by one lakh, तो ये हो जाता है one point three three one eight. तो एक्चुअली में ये है क्या, इस वैल्यू को कहते क्या हैं, एक रुपया हमने लगाया, एक रुपये हमने लगाया और रिकवर कितना हुआ, एक रुपये तैंतीस पैसे। एक रुपये लगाने पर एक रुपये तैंतीस पैसे रिकवर हो गए। That is the profitability index, profitability index. ठीक है जी, चलिए <coughs> तीसरा Method, ये हमारा सबसे इम्पॉर्टेंट है एक्चुअली में, सबसे आसान, सबसे इम्पॉर्टेंट आने वाला एग्जाम में है Net Present Value Method, NPV method, इसको बोलते हैं NPV, net present value. Net present value क्या है? जो पैसा हमने लगाया, जो पैसा आया, उसकी प्रेजेंट वैल्यू बतानी है, और पॉजिटिव और बताना है नेगेटिव है। <coughs> यहाँ पे डिसीजन कैसे लिया जाता है? यहाँ पर डिसीजन बड़े आसान तरीके से लिया जाता है। अगर एनपीवी, सिंपल सी बात है, अगर एनपीवी पॉजिटिव है तो प्रोजेक्ट एक्सेप्टेबल है, अगर एनपीवी नेगेटिव है तो प्रोजेक्ट रिजेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगर एनपीवी ज़ीरो है that is called indifference point. ठीक है जी। अब एनपीवी आएगी कैसी? बड़ा आसान तरीका है जी। <coughs> ये डिसीजन मेकिंग क्राइटेरिया हो गया। अब एनपीवी आएगी कैसी, कैसे आएगी लिखिए ज़रा फटाफट। हाउ टू डिटरमाइन और you can say how to ascertain net present value. इसमें सिर्फ आपको तीन स्टेप निकालने हैं। स्टेप वन, एग्जाम में भी इस तरीके से करोगे तो बहुत ही मज़ा आ जाएगा, चाहे छोटा सम आए चाहे बड़ा सम आए। कैश, पहला स्टेप होता है कैश आउटले। ठीक है जी। अब कैश आउटले के अंदर आपको पता ही है क्या क्या होता है। कॉस्ट ऑफ मशीन आ जाएगी, वर्किंग कैपिटल आ जाएगा, है ना। या फिर अगर आप <coughs> एक चीज़ उसमें और ऐड कर सकते हो, मान लीजिए कई बार क्या होता है कि कोई पार्ट हमने चेंज करवा लिया दूसरे साल में या तीसरे साल में, हम कहते हैं कि भाई तीसरे साल में एक पचास रुपये का मशीन में पार्ट डलेगा, पच्चीस रुपये का पार्ट डलेगा, तो वो पार्ट भी क्या हो जाएगा, कॉस्ट ऑफ एसेट का मतलब कैश आउटले का हिस्सा हो जाएगा, पार्ट हो जाएगा, है ना, वैल्यू का पार्ट हो जाएगा। अब पर हम क्या करेंगे, जो तीसरे साल में जो या दूसरे साल में जो पैसा इनकर हुआ है उसकी प्रेजेंट वैल्यू लेंगे, कैश आउटले में प्रेजेंट वैल्यू लेंगे। ठीक है जी। स्टेप टू क्या हो जाएगा, स्टेप टू आपका हो जाएगा present value of C F E T, ठीक है जी, वो अभी हमने टेबल निकाला ही है, सेम वही चीज़ आ जाएगी, मतलब ये माइनस में हो गई, ये प्लस में हो गई। स्टेप थ्री क्या आ जाएगा, टर्मिनल इनफ्लो। टर्मिनल इनफ्लो में मैंने आपको बताई थी दो चीज़ें आएंगी, एक साल्वेज वैल्यू, अब इसको हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर और लास्ट ईयर, ठीक है जी, लास्ट ईयर का प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर लग जाएगा। लास्ट साल का क्यों लगेगा, क्योंकि मशीन जो स्क्रैप में बिकेगी वो लास्ट ईयर में ही बिकेगी ना, पहले साल तो बिकेगी नहीं या दूसरे साल तो बिकेगी नहीं, इसलिए लास्ट ईयर का पीवी फैक्टर लग जाएगा। नंबर एक। नंबर दो, वर्किंग कैपिटल जो हमारे को रिकवर हुई, मल्टीप्लाई बाय क्या हो जाएगा, पीवी फैक्टर, ये भी लास्ट साल का। ये मैंने आपको बताया ही था ना कि भाई वर्किंग कैपिटल रिकवर भी तो लास्ट साल में ही होगी, तो ये टोटल आपका टर्मिनल इनफ्लो हो जाएगा। ये पॉजिटिव होगा ये भी, क्योंकि इनफ्लो है, मतलब पहला स्टेप आउटफ्लो है, दूसरा स्टेप और तीसरा स्टेप इनफ्लो है, है ना। तो अब फाइनली जो आंसर आएगा, पहला आउटफ्लो, दूसरा इनफ्लो, तीसरा इनफ्लो, तो नेट आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा, Net Present Value, ठीक है जी, Net Present Value. अब मैंने आपको बता ही दिया कि पॉजिटिव आएगी तो क्या करना है, नेगेटिव आ गई तो क्या करना है, है ना। हमारा डिसीजन क्या होने वाला है, पॉजिटिव पे भी और नेगेटिव पे भी, है कि नहीं, पॉजिटिव पे भी नेगेटिव में भी <coughs> क्या डिसीजन होने वाला है। अब एक्चुअली में एनपीवी हमने निकाली क्या है, ये वो वैल्यू है जो डिस्क ब्याज वगैरह निकाल के, खर्चा वगैरह निकाल के, सब कुछ कॉस्ट ऑफ मशीन निकाल के हमारे पास कैपिटल एप्रिसिएशन आप कह सकते हो, है ना, वेल्थ एप्रिसिएशन बोल सकते हो। ये जो एनपीवी है ये कैपिटल एप्रिसिएशन है, वेल्थ एप्रिसिएशन है। ये मोस्ट सूटेबल मेथड है in all approaches, in all conditions. जितने भी मशीन्स हैं या फिर जिस भी तरीके की मशीन है उसमें मोस्ट सूटेबल या most useful method is the NPV.
ठीक है ना। सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला यही टेक्निक है और आपको पेपर में भी सबसे इम्पॉर्टेंट होता है, है ना, इसलिए बहुत ही अच्छे से, बहुत ही ध्यान से इसको करना है। अब इसमें आपको <coughs> मैंने काफ़ी चीज़ें पहले ही बता दी इनडायरेक्टली, जैसे कि कैश आउटले। कैश आउटले में मैंने आपको बताया आपको तीन चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा आ सकती हैं। पहला, मशीन खरीदी कितने की, दूसरा वर्किंग कैपिटल, वो भी आज ही होगी, तीसरा और लास्ट कि हमने जो during the life of asset, during the life of asset अगर हमने कोई during the life of asset अगर हमने कोई मशीन में पैसा लगाया है, कैपिटल इन्वेस्ट करी है, तो उसकी प्रेजेंट वैल्यू ले लेंगे, उसकी प्रेजेंट वैल्यू हम लोग कंसीडर कर लेंगे, ठीक है ना, उसकी भी प्रेजेंट वैल्यू ले लेंगे, है कि नहीं। तो <coughs> ये हो गया कैश आउटले। दूसरा present value of C F A T. Present value of C F A T निकालने के दो तरीके होते हैं। एक तो अनइक्वल इनफ्लो होगा जब, जैसे कि इस क्वेश्चन में अनइक्वल इनफ्लो था तो टेबुलर फॉर्म में निकालिए। अगर इक्वल इनफ्लो है हर साल, अगर इक्वल इनफ्लो है तो फिर present value of C F A T कैसे निकालना है। मान लीजिए वो कहते हैं कि हर साल सी एफ ए टी कितना है, चालीस हज़ार रुपये, तो आप क्या करोगे, C F A T multiply by cumulative present value factor. अब क्यूमुलेटिव प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर कैसे आएगा, मान लीजिए यही दस परसेंट वाला था, दस परसेंट वाला था, <coughs> इसमें आप पाँच साल का क्यूमुलेटिव प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर निकालना चाहते हो, तो आप क्या करोगे, कैलकुलेटर उठाओ जरा, one divide by one point one zero equal दबाओगे, ये पहले साल का पीवी फैक्टर आ गया। सर ये तो वही आया जो पहले आया था, हाँ वही आएगा। फिर दोबारा इक्वल दबाओ, दूसरे साल का आ गया, फिर इक्वल दबाया तीसरे साल का आ गया, फिर इक्वल दबाया चौथे का आ गया, फिर इक्वल दबाया पांचवें का आ गया, पांचवें साल का आ गया। अब उसके बाद एक आपके कैलकुलेटर में बटन होगा ग्रैंड टोटल का, जी टी, जी टी। अब जी टी दबाओगे तो यहाँ पर आ जाएगा 3.7908। ये जो पाँचों साल की वैल्यू थी point nine zero nine, point eight two six, point seven eight three, point six eight three, point six two one, इन सभी का समअप कितना है, point three seven zero three nine, three point seven nine zero eight. सभी प्रेजेंट वैल्यूज़ का पाँचों साल की, मतलब एक रुपये हर साल था, पाँच साल में पाँच रुपये था, उस पाँच पाँच रुपये की प्रेजेंट वैल्यू कितनी है, three point seven nine zero eight. If if the rate of interest is seven percent, ten percent, if the discount rate is ten percent, if the cost of capital is ten percent.
ठीक है कि नहीं? तो ये आपका आ गया प्रेजेंट वैल्यू अगर हर साल सी एफ ए टी सेम होता है तो। ठीक है जी, डन हो गया। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अगला एक और बहुत इंपॉर्टेंट Method होता है हमारा I R R. Method number चार, I R R, internal rate of return. I R R कैसे निकालेंगे? एक्चुअली में आई आर आर है क्या पहले ये समझते हैं। आई आर आर एक्चुअली में रेट ऑफ रिटर्न है जिस पे लगाया हुआ पैसा रिकवर हो जाएगा, जिसमें inflow is equal to outflow है, <coughs> जिसमें inflows is equal to outflows है। आई आर आर एक्चुअली में एक डिस्काउंट रेट है जो हमारी कॉस्ट ऑफ कैपिटल नहीं है। आई आर आर एक्चुअली में कॉस्ट ऑफ कैपिटल नहीं है। आई आर आर एक रेट ऑफ इंटरेस्ट है जो डिफाइन करता है कि इतने परसेंट पे लगाया हुआ पैसा रिकवर हो जाएगा, ये प्रोजेक्ट से इतने परसेंट रिटर्न आ रही है, आप कह सकते हो। जो इनफ्लोज हैं और जो आउटफ्लोज हैं, जो इनफ्लोज हैं जो आउटफ्लोज हैं उसके हिसाब से जो लगाया हुआ पैसा है वो रिकवर हो जाएगा। ठीक है, जो लगाया हुआ पैसा है वो रिकवर हो रहा है इस रेट ऑफ रिटर्न पे, रेट ऑफ रिटर्न पे। ठीक है जी, internal rate of return is the rate of return at which invested amount is recovered. और आईआरआर में क्या है, मैंने आपको बोला जैसे कि यहाँ पे present value of cash flow is equal to present value of cash outlay. ऐसा कभी होगा नहीं, ऐसा कभी होगा नहीं कि दस परसेंट पे <coughs> जैसे ये पिछला क्वेश्चन था, एक लाख रुपए आया आपका, एक लाख रुपए कॉस्ट ऑफ मशीन थी, इनफ्लो दी हुई थी पाँच साल की, तो पाँचों साल का आपने निकाला, तो ऐसा कभी भी नहीं होगा, ऐसा कभी भी नहीं होगा कि भाई एग्जैक्ट रेट पर पंद्रह परसेंट पे, चौदह परसेंट पे, अठारह परसेंट पे, बीस परसेंट पे exact present value of cash outlay is equal to present value of cash outflow और इनफ्लो बराबर आ जाएगा, कभी भी नहीं ऐसा होता। इसलिए हमें एक छोटे से फॉर्मूले का सहारा लेना पड़ेगा, एक छोटे से फॉर्मूले का सहारा लेना पड़ेगा। तो लिखिए जरा, I R R is equal to lower rate L R.
अब क्या है फॉर्मूला देखिए ज़रा, L R means lower rate, PV of L R means present value of lower rate, और PV of HR means higher rate, higher rate of interest. ठीक है जी। डिफरेंस इन रेट्स मतलब जो लोअर रेट और हायर रेट में जो डिफरेंस है, that is difference in rates, higher rate minus lower rate. ठीक है जी। अब ये एक्चुअली में इम्प्लीमेंट कैसे होगा, ये हिट एंड ट्रायल मेथड बोलते हैं इसको, आईआरआर को हिट एंड ट्रायल मेथड बोलते हैं कि आपको तुक्के से यहाँ पर वैल्यू निकालनी होती है, रेट ऑफ इंटरेस्ट अपनी मर्जी से चूज़ करना होता है। जैसे कि मान लीजिए ये लास्ट क्वेश्चन था, अब इसको हम लोग चलिए <coughs> कंटिन्यू करते हैं। अब यहाँ पर आपका सॉरी ये रहा। अब देखो मैंने आपको क्या बोला था, आईआरआर में हम लोग क्या लेते हैं कि हमारी जो कैश आउटले है is equal to cash inflow आनी चाहिए, वो एक्चुअली में कभी आएगी नहीं, आईआरआर में कभी सेम आएगी नहीं। मतलब कभी ऐसा होगा नहीं जो एक लाख रुपए कॉस्ट ऑफ मशीन है वो इसके टोटल के बराबर आ जाए, present value of C F A T के बराबर आ जाए, एग्जैक्टली कभी भी नहीं होगा, दैट इज़ इम्पॉसिबल।
है ना। तो इसलिए हमें क्या करना होता है, इसलिए हमें दो वैल्यू निकालनी होती है, दो अलग अलग रेट से दो अलग अलग वैल्यू निकालनी होती है। एक थोड़ी सी कैश आउटले से कम, एक थोड़ी सी कैश आउटले से ज़्यादा, एक थोड़ी सी कैश आउटले से कम, एक थोड़ी सी ज़्यादा। मतलब एक लाख रुपए से कम आना चाहिए present value of C F A T, एक में, एक में थोड़ा सा ज़्यादा आना चाहिए, ठीक है। जैसे देखो यहाँ पर हमने जो रेट ऑफ इंटरेस्ट लिया कितना, दस परसेंट, तो इसमें <coughs> इसमें कितना आ रहा है one lakh thirty three thousand one eighty, मतलब ये बहुत ज़्यादा आ रहा है अभी। तो हम क्या करते हैं, अभी रेट ऑफ इंटरेस्ट को बढ़ा देते हैं, सीधा ही डबल कर देते हैं। चलिए यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट से लेकर देखते हैं, तो ट्वेंटी परसेंट पे आ गया one divide by one point two zero equal दबाया पॉइंट एट थ्री हो गया, फिर इक्वल दबाया पॉइंट सिक्स नाइन फोर हो गया, फिर इक्वल दबाया पॉइंट फाइव सेवन नाइन हो गया, पॉइंट फाइव सेवन नाइन, फिर इक्वल दबाया पॉइंट फोर एट टू हो गया, फिर इक्वल दबाया पॉइंट फोर ज़ीरो वन हो गया, फोर ज़ीरो टू, ठीक है जी। तो चलिए अब हम मल्टीप्लाई फिर दोबारा किसके साथ कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे सी एफ ए टी के साथ। तो fifty thousand into point eight three, forty one thousand five hundred, thirty thousand into point six nine four, twenty thousand eight twenty, forty thousand into point seven five one, thirty thousand forty rupees, thirty thousand into point six eight three, twenty thousand four ninety, twenty thousand into point six two one, twelve thousand four twenty. ठीक है जी, एक बार फटाफट कर देते हैं। Thirty thousand into point six eight three, twenty four ninety, ठीक है, forty thousand into point seven five one, three double zero four zero, thirty thousand into point eight two six two four, sorry इसमें गड़बड़ी है, मेरे को लग रहा था किसी में है mistake. Thirty thousand into sorry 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 thirty thousand into point six nine four, six nine four मैंने मल्टीप्लाई किया था, हाँ ठीक है ओके। और forty thousand into point five seven nine, इधर गड़बड़ी हुई है, sorry. Thirty forty thousand into point five seven nine करेंगे तो ये आ जाएगा twenty three thousand one hundred sixty rupees. और ये आ गया thirty thousand into point four eight two, one double four six zero और twenty thousand point four zero two, eight zero four zero. Sorry मैंने ना वापस दोबारा किसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया, इसी के साथ ही, दस वाले के साथ ही कर दिया, तो एट ज़ीरो फोर ज़ीरो हो गया। और पहला था point eight three into fifty thousand, ठीक है, फोर्टी वन फाइव हंड्रेड, फिर हो गया thirty thousand into point six nine four, twenty eight twenty, ठीक है जी। अब ठीक है सभी का, तो ये हो गया forty one thousand five hundred plus twenty thousand eight twenty plus twenty three one sixty plus one double four six zero plus eight zero four zero. ये बिल्कुल सही आया है हमारा one zero seven nine eight zero, ठीक है जी। ये हमारा कितना आ गया, बीस परसेंट पे एक लाख से थोड़ा सा ज़्यादा आ गया, अभी भी ज़्यादा है देखा जाए तो, अभी भी हमें दो और निकालने पड़ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि अब हम क्या करते हैं पच्चीस परसेंट पे आते हैं, ट्वेंटी फाइव परसेंट पे। PV factor at the rate of twenty five percent, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट पे हो गया one divide by one point two five, point eight हो जाएगा पहले का, दूसरे का पॉइंट सिक्स फोर, तीसरे का point five two one, five one two sorry, फिर point four zero nine six, फिर point three two seven seven. तो ये प्रेजेंट वैल्यू आ जाएगी। ये थी हमारी fifty thousand into point eight, forty thousand, और ये हो जाएगा point six four into thirty thousand, nineteen two hundred, point five one two into forty thousand, twenty thousand four eighty, thirty thousand into point four zero nine six, one double two eight zero, sorry one double two double eight.
और लास्ट है twenty thousand into point three two double seven, six double five four. तो ये टोटल हो गया six double five four plus one double two double eight plus twenty thousand four eighty plus nineteen thousand two hundred plus forty thousand. तो लीजिए ये थोड़ा सा आ गया एक ninety eight thousand five twenty two, एक आपका एक लाख रुपए से कम आ गया। अब एक काम कर, आप निकालने को किस तरीके से भी निकाल सकते हो, आप ट्वेंटी टू परसेंट पे भी ले सकते हो, है ना, ट्वेंटी टू परसेंट पे भी, तो वो क्या हो जाएगा, ज़्यादा क्लोजेस्ट हो जाएगा। अब मैं ट्वेंटी टू परसेंट पे ले लेता हूँ, last PV factor at the rate of twenty two percent, तो फिर वो ज़्यादा क्लोजेस्ट हो जाएगा। जितना ज़्यादा क्लोज होगा उतना ज़्यादा परफेक्ट आंसर, करेक्ट आंसर आएगा, ठीक है। तो one divide by one point two two, तो ये हो गया पॉइंट एट टू, मैं इस बार दो बारी दो पॉइंट्स में ले रहा हूँ, फिर इक्वल दबाया पॉइंट सिक्स सेवन हो गया, फिर इक्वल दबाया पॉइंट डबल फाइव हो गया, फिर इक्वल दबाया पॉइंट फोर फाइव हो गया, फिर पॉइंट थ्री सेवन हो गया, ठीक है जी। तो लीजिए ये आ गई present value, point eight two multiply by fifty thousand, तो ये आ गया forty one thousand, point six seven into thirty thousand, twenty thousand one hundred, ठीक है जी, और point double five into forty thousand, twenty two thousand, point four five into thirty thousand, thirteen thousand five hundred, ठीक है, और point three seven into twenty thousand, seventy four hundred plus thirteen thousand five hundred plus twenty two thousand plus twenty thousand one hundred plus forty one thousand, ठीक है जी। तो ये हो गया वन लाख फोर थाउजेंड, ठीक है जी। तो लीजिए एक वैल्यू हमारी एक लाख से कम आ गई, एक थोड़ी सी ज़्यादा आ गई, ठीक है जी। तो फटाफट अब यहीं पर ही हम सॉल्व कर देते हैं आईआरआर, पेन चेंज कर लेते हैं इसलिए आपको देखना आसान हो जाएगा।
IRR is equal to lower rate, lower rate कितने वाला है, लोअर रेट हमारा ये 22% है, ठीक है जी। लोअर रेट, अब हम डिफरेंस किस में निकालेंगे, 22 और 25 में लेंगे ना। ये एक्चुअली में 25% पे कितना आ रहा है हमारा, 25% में एक लाख रुपए से कम आ रहा है और 22% पे एक लाख से ज़्यादा आ रहा है। तो लोअर रेट कितना हो गया, 22%, ठीक है। और हम लोग क्या करते हैं, present value of lower rate, present value of lower rate कितना है, 1,04,000 minus cash outlay, cash outlay कितना है एक lakh, divide by <coughs> divide by क्या करते हैं, difference present value of lower rate minus higher rate. Present value of lower rate कितना है 1,04,000 minus present value of higher rate कितना है 98,522%। अब डिफरेंस किस में है, 25 और 22 में है ना, 25 और 22 में कितने का डिफरेंस है, 3% का, तो मल्टीप्लाई बाय क्या हो जाएगा, 3 हो जाएगा, ठीक है जी। तो चलिए ये हमारा आ गया 22% plus 4,000 divide by 1,04,000 minus 98,522, तो ये आता है 5478 इंटू थ्री, तो ये हो गया 4,000 22 plus 4,000 divide by 5478 into three, तो ये हो जाता है 2.19, ठीक है जी। तो ये कितना हो गया, 22 plus 2 24, 24.19% आपका क्या हो गया, IRR, internal rate of return, ठीक है जी। Internal Rate of Return आपका कितना हो गया, 24.19%। तो ये तरीका होता है आपका आईआरआर निकालने का, ठीक है जी। अब इस पर क्या हो गया, present value of cash outlay मतलब 1 लाख इज इक्वल टू इतने रेट ऑफ इंटरेस्ट पे, इतने रेट ऑफ डिस्काउंट पे present value of <coughs> present value of C F A, cash outlay is equal to present value of C F A T होगा, ठीक है जी। ये आपका चौथा Method भी हो गया, ठीक है जी। पहला डिस्काउंटेड पेबैक किया हमने, दूसरा Profitability Index, तीसरा एनपीवी, चौथा आईआरआर, ठीक है जी। अब चलिए आगे चलते हैं।
Cash cost equivalent method. Actually में ये कोई अलग मेथड नहीं है, ये एक्चुअली में एनपीवी ही है। जैसे हम लोग एनपीवी में क्या करते हैं, Net Present Value Method में हम लोग क्या करते हैं कि हमारा जो इनफ्लो है और आउटफ्लो है उन दोनों को कंसीडर करते हैं और डिफरेंस एनपीवी आ जाता है, है ना, डिफरेंस एनपीवी आ जाता है और आंसर हम येस और नो एक्सेप्ट कर लेते हैं, येस और नो एक्सेप्ट कर लेते हैं। पर वहाँ पर रिटर्न भी होती है, इनफ्लोज भी होते हैं, आउटफ्लोज भी होते हैं। यहाँ पर अब कई बार मान लीजिए ऐसा हो, हो जाता है, कई बार हमारे पास इनफ्लो की पुख्ता इन्फॉर्मेशन नहीं है। जैसे अब हमारा जो अगला जो टॉपिक है, चैप्टर जो है वो इसका सेकंड पार्ट जो है Capital Budgeting Decision का, इन्वेस्टमेंट डिसीजन का, risk analysis in capital budgeting decision, उसमें मेन बात यही चीज़ के ऊपर होती है कि भाई एनालिसिस, हम लोग इनफ्लो का रिस्क हमेशा रहता है, कंफर्म नहीं होता कि इनफ्लो कितना आएगा, नहीं आएगा, आएगा, है ना। तो मान लीजिए कई बार आपके पास इंफॉर्मेशन अवेलेबल ही नहीं है, तो वहाँ पर आप डिसीजन लेना चाहते हो मशीन ए या मशीन बी में, तो फिर कैसे लोगे? तो फिर आप कंपैरिजन कॉस्ट का कॉस्ट के साथ करोगे, कॉस्ट का कॉस्ट के साथ कंपैरिजन करोगे, जिसकी कॉस्ट कम आएगी, जिसकी कॉस्ट कम आएगी वो मशीन बढ़िया हो जाएगी, जिस मशीन की कॉस्ट कम आएगी वो मशीन बढ़िया हो जाएगी। जैसे कि चलिए एग्जाम्पल के थ्रू, अब आप कॉस्ट कहोगे, कॉस्ट किसकी कम आएगी, कॉस्ट <coughs> अब आप सारा कुछ इन टर्म ऑफ कॉस्ट देखोगे, है ना। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको वहाँ पे भी हमें निकालना क्या है, एनपीवी ही निकालना है, वहाँ पे भी हमें एनपीवी ही निकालना है। तो चलिए मैं आपको एनपीवी निकाल के आपको बताता हूँ, क्वेश्चन आपको लेता हूँ, ठीक है, किस तरीके का क्वेश्चन, ये बहुत आसान है, ये समझो आ गया तो लॉटरी है एग्जाम में। तो एग्जाम्पल क्या है, मान लीजिए इधर मशीन ए है, इधर मशीन बी है, ठीक है, और कॉस्ट कितनी है, एक लाख है, इधर एक लाख बीस हज़ार है। लाइफ दोनों में चार साल ही है, तभी तो इसे इक्वलेंट मेथड बोल रहे हैं, इक्वलेंट Cash Cost Equivalent इसलिए बोल रहे हैं, इसमें लाइफ दोनों मशीनों की सेम ही होएगी। अनइक्वलेंट में क्या होता है, दोनों मशीनों की लाइफ इक्वल नहीं है, सेम नहीं है, है ना। और एनुअल एक्सपेंसेस कितने हैं, इसके पच्चीस हज़ार हैं, इसके अठारह हज़ार रुपये। ठीक है जी। और इसके अलावा हमें सिर्फ एक ही इन्फॉर्मेशन है कि हमारा टैक्स रेट कितना है, थर्टी परसेंट है। ठीक है जी। चलें जी, अब ये हमारा क्वेश्चन है, फटाफट कॉपी कर लीजिए। कॉस्ट एक लाख और एक लाख बीस हज़ार, लाइफ चार साल, चार साल, एनुअल एक्सपेंसेस पच्चीस हज़ार और अठारह हज़ार, टैक्स रेट तीस परसेंट है। अब हमें इन दोनों में बताना है कि भाई हमारी मशीन कौन सी बढ़िया है। ठीक है, तो चलिए ये साइड पे हम ले लेते हैं मशीन ए का और इधर ले लेते हैं मशीन बी का। ठीक है जी। तो पहला स्टेप हमारा क्या होता है एनपीवी निकालने के लिए, कैश आउटले कितना है जी, वन लाख, आई थिंक पहला वन ट्वेंटी था, पहला हाँ वन लाख है, और दूसरा मशीन बी का कैश आउटले कितना है, वन ट्वेंटी। ठीक है जी, one lakh twenty thousand. Step two, present value of C F E T. अब उसके लिए हम लोग क्या करते थे, आपको याद है? उसके लिए हम लोग क्या करते थे, एनुअल इनफ्लो माइनस एक्सपेंसेस, है ना। अब एक्सपेंसेस क्वेश्चन में कितने दिए हुए हैं, पच्चीस हज़ार माइनस करते थे डेप्रिसिएशन। मशीन की कॉस्ट कितनी है, एक लाख, लाइफ कितनी है चार साल, तो डेप्रिसिएशन कितनी हो गई पच्चीस हज़ार। ठीक है जी। तो ये हमारी क्या आ गई, प्रॉफिट बिफोर टैक्स। लॉस आ गया देखा जाए तो पचास हज़ार रुपये, जब इनफ्लो है ही नहीं तो ये क्या आ गया, सारा माइनस में ही आ गया ना, फिफ्टी थाउजेंड लॉस आ गया। अब जब हमारे पास प्रॉफिट होता था तो टैक्स हम पे करते थे, अब <coughs> टैक्स हमारा सेव हो जाएगा, तो यहाँ पे प्लस टैक्स सेविंग कर दोगे।
at the rate of thirty percent, पचास हज़ार का थर्टी परसेंट फिफ्टीन थाउजेंड। तो ये हो गया आपका पैट, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितना, माइनस में थर्टी फाइव थाउजेंड टैक्स सेविंग के बाद। अब प्लस करते थे हम लोग डेप्रिसिएशन कितनी है, पच्चीस हज़ार, ठीक है जी। तो लीजिए ये माइनस में आपका सी एफ ए टी आ गया कितना, दस हज़ार। ये एक साल का है, ये एक साल का है। <coughs> हम लोगों को क्या लेना होगा, जब मैंने आपको बताया था अगर इनफ्लो हर साल सेम है तो आप अलग अलग टेबल क्यों बनाओगे, क्यूमुलेटिव पीवी फैक्टर लगा दो। क्यूमुलेटिव <coughs> सॉरी, तो हम लोग क्यूमुलेटिव पीवी फैक्टर लगा देंगे। तो लेट कर लीजिए डिस्काउंट रेट टेन परसेंट है, cumulative PV factor at the rate of ten percent for four years, ठीक है। तो ये हो जाएगा one divide by one point one zero, चार बार इक्वल दबाएंगे, वन टू थ्री फोर, फिर जी टी three point one six nine nine, ठीक है जी, इंटू कर देंगे टेन थाउजेंड, तो ये हो जाएगा present value of C F A T thirty one thousand six ninety nine, ठीक है जी, क्लियर है जी। अब एन पी वी देखा जाए, एन पी वी देखा जाए, पहला स्टेप भी माइनस में था एक लाख, दूसरा स्टेप भी माइनस में है thirty one thousand six ninety nine. तो एन पी वी देखा जाए टोटल कॉस्ट ही होगी एक्चुअली में, एन पी वी नहीं, टोटल कॉस्ट होगी one lakh thirty one thousand six ninety nine rupees, ठीक है। ये मशीन वन की होगी, ऐसे ही हम लोग मशीन टू की निकाल देंगे। तो कैश आउटले आ ही चुका है, तो चलिए एनुअल इनफ्लोज गिवन नहीं है, माइनस एक्सपेंसेस, मशीन टू के एक्सपेंसेस हैं अठारह हज़ार रुपये, और डेप्रिसिएशन कितनी है, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड है और कॉस्ट वन ट्वेंटी है, लाइफ कितनी है four years, one twenty divide by four हो जाएगा थर्टी थाउजेंड। ठीक है जी। तो ये आपका क्या हो गया, प्रॉफिट बिफोर टैक्स मतलब लॉस हो गया फोर्टी एट थाउजेंड और प्लस टैक्स सेविंग हो जाएगा थर्टी परसेंट। फोर्टी एट थाउजेंड का थर्टी परसेंट होता है फोर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड। तो ये हमारा आ गया PAT thirty three thousand six hundred plus depreciation thirty thousand. तो लीजिए ये आ गया सी एफ ए टी माइनस में थर्टी सिक्स हंड्रेड इंटू क्या करोगे, वही सेम ही cumulative present value factor for four years at the rate of ten percent, three point one six double nine. ठीक है जी। तो ये आपका हो जाएगा सिक्स हंड्रेड के साथ thirty six hundred into three point one six double nine, eleven thousand four hundred twelve rupees. ठीक है जी, आउटफ्लो करेक्ट है जी। अब टोटल एनपीवी कितना हो गया जी, वन ट्वेंटी, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड पहले स्टेप में था और दूसरे स्टेप में कितना है डबल वन फोर वन टू। तो ये हो गया one lakh thirty one thousand four hundred twelve. ये मशीन टू का हो गया, बी मशीन का, और ये मशीन वन का हो गया। अब यहाँ पर कौन सी मशीन की कॉस्ट कम है, यहाँ पर मशीन वन और टू की कॉस्ट कम है, है ना, तो हम मशीन टू एक्सेप्ट कर लेंगे, मशीन टू एक्सेप्ट कर लेंगे।
है कि नहीं, मशीन टू एक्सेप्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर आपने सारा कुछ नोट कर लिया कि किस तरीके से, किस तरीके से हम लोग पहले स्टेप से लेकर लास्ट स्टेप तक चलेंगे, क्योंकि जो सारा जो गेम था यहाँ पे टैक्स सेविंग का था। अगर टैक्स रेट ना हो फिर तो आसान ही बड़ा सम है ना। अगर मान लीजिए इस क्वेश्चन में टैक्स सेविंग का पॉइंट ही ना हो, टैक्स का अगर पॉइंट ही नहीं है, यहाँ पे मैं डिस्काउंट रेट लिख देता हूँ दस परसेंट, है ना। अगर मान लीजिए यहाँ पर टैक्स रेट थर्टी परसेंट होता ही ना, तो आप खुद सोचो <coughs> यहाँ पे हम क्या करते, एक्सपेंसेस का अमाउंट लेते माइनस डेप्रिसिएशन का लेते, अब पच्चीस और पच्चीस पचास हो जाता, पचास में से वापस आप डेप्रिसिएशन प्लस करते तो कुल मिला के बचना कितना था, एक्सपेंसेस बचना था पच्चीस हज़ार। अगर टैक्स रेट का पॉइंट ना हो, टैक्स का पॉइंट ना हो, तो पच्चीस हज़ार आपके एक्सपेंसेस हो गया, ठीक है। और घूम घुमा के वापस present value of C F A T पच्चीस हज़ार, सी एफ ए टी कितना आ जाता, पच्चीस ही आ जाता माइनस में, ठीक है ना। तो पच्चीस हज़ार इंटू आप क्या करते, three point one six double nine. तो उस केस में बिल्कुल ये वाला जो प्रोसेस था, ये वाला प्रोसेस बिल्कुल ही इग्नोर हो जाता, ख़त्म हो जाता, है कि नहीं। उस केस में बिल्कुल ही जीरो हो जाता ये पॉइंट। मज़ेदार बात ये थी। तो इतना बड़ा स्टेप आपका प्रोसेस जो था वो ईजी हो जाना था। अगर हम लोग क्या करते, अगर हम लोग क्या करते यहाँ पर टैक्स सेविंग का पॉइंट, टैक्स का, टैक्स रेट का पॉइंट ही ना होता, ठीक है। तो फटाफट आप काम कीजिए, इसको कॉपी कीजिए क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है।
हाँ जी, ये था बच्चों अपना cash cost equivalent method, cash cost equivalent. अब एक लास्ट मेथड हमारा होता है cash cost unequivalent. Cash cost unequivalent actually में ये भी कोई अपने आप में कोई अलग से मेथड नहीं है, मैं आपको रियलिटी बताऊं तो, है ना, ये भी कोई अपने आप में अलग से कोई मेथड नहीं है। Cash cost Un Equivalent Method में क्या होता है, इक्विवेलेंट और अनइक्विवेलेंट दोनों में डिफरेंस किस चीज़ का है, सिर्फ एक पॉइंट का डिफरेंस है, वो है life of asset. Life of asset अगर मान लीजिए यही वाले क्वेश्चन में, यही वाले क्वेश्चन में अगर पहली मशीन की लाइफ लेट कर लो, दो मिनट के लिए लेट कर लो कि इसकी लाइफ कितनी है, तीन साल, इसकी लाइफ, सॉरी उल्टा कर देते हैं, इसकी लाइफ चार साल है, इसकी लाइफ तीन साल है, <coughs> ठीक है। तो फिर आपका आंसर क्या होता? आप ये ना सोचते कि नहीं नहीं आपने आइडिया लगाया भाई तीन साल में इसका खर्चा तो इतना ज़्यादा है, इसका तो इतना है, तो इस हिसाब से ये हो गया, नहीं। तो आप क्या करोगे, कैश कॉस्ट अनइक्वलेंट में, मतलब लाइफ अगर दोनों की सेम नहीं है तो बहुत ही सिंपल तरीका होता है। आप लोग क्या कीजिए, जो भी आपका एनपीवी आया है, जो भी आपका एनपीवी आया है उसको आप डिवाइड कर दोगे क्यूमुलेटिव प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर के साथ। जैसे कि पहले की पहले की अगर मैं रियलिटी में बात करूं, ये चार साल की ही लाइफ है और चार साल की ही कॉस्ट है। ये कॉस्ट टोटल कितनी आई है, one lakh thirty one thousand six hundred ninety nine rupees. One lakh thirty one thousand six ninety nine rupees चार साल की आई है। डिवाइड बाय चार नहीं करना, वो तो एवरेज आ जाएगा ना, इसके अकॉर्डिंग विदाउट डिस्काउंट फैक्टर। ये तो वैल्यू जो है वो डिस्काउंटेड वैल्यू है पर ईयर की। तो डिवाइड बाय आप क्या करोगे, three point one six double nine divide by three point one six double nine. तो ऑन एन एवरेज एक साल की कॉस्ट कितनी आ गई, four one five four seven, four one five फोर सेवन, है ना, forty one thousand five hundred forty seven rupees. ये ऑन एन एवरेज कॉस्ट आ गई, एवरेज कॉस्ट आ गई कितनी की, एक साल की। ऐसे ही दूसरे की निकालनी है तो जिसकी एवरेज कॉस्ट <coughs> एवरेज कॉस्ट कम आएगी वो मशीन बढ़िया, जिसकी एवरेज कॉस्ट कम आएगी उसकी मशीन, वो मशीन बढ़िया, ठीक है ना। इसके बाद एक लास्ट मेथड, ये हमारा था कैश कॉस्ट अनइक्वलेंट, जिसमें बस इतना ही डिफरेंस होता है कि लाइफ डिफरेंट हो गई, बस लास्ट स्टेप, बाकी सारा क्वेश्चन सेम रहेगा। एक लास्ट स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, divide by cumulative PV factor कर देंगे, divide by cumulative PV factor करेंगे, जिससे आपकी पर ईयर की कॉस्ट आपको पता लग जाएगी, जिससे आप कंपैरिजन कर पाओगे इजीली कि मशीन वन बढ़िया है कि टू बढ़िया है, है ना। और इसके बाद एक लास्ट होता है रिप्लेसमेंट डिसीजन, कि मशीन रिप्लेस करनी है कि मशीन रखनी है, है ना। पुरानी मशीन कंटिन्यू करनी है, इसमें बिल्कुल सिंपल एनपीवी ही निकालना होता है। पुरानी मशीन का एनपीवी, नई मशीन का एनपीवी, दोनों में जो ज़्यादा फेवरेबल होगा वो एनपीवी वो बढ़िया है। अगर पुरानी एनपीवी ज़्यादा आ रहा है तो कंटिन्यू रखना चाहिए, मतलब रिप्लेस नहीं करना चाहिए। अगर नई का ज़्यादा आ रहा है तो नई वाली रिप्लेस कर लेनी चाहिए, ठीक है बच्चों। तो ये हमारा <coughs> Capital Budgeting का फर्स्ट पार्ट था, जिसमें सारे मेथड हमने डिस्कस किए, मैक्सिमम पोर्शन हमने कवर किया। अब एक रिस्क एनालिसिस का टॉपिक है हमारे इंटरमीडिएट एग्जाम में, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही बढ़िया है वो भी, है ना। तो वो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग कवर करेंगे। तो ये हमारा पूरा Capital Budgeting का फर्स्ट पार्ट था। उम्मीद करता हूँ अच्छे से समझ आया होगा आपको, ठीक है। तो एंजॉय किया होगा, होप सो, ठीक है। तो इस तरीके से आप रिवाइज़ कर सकते हो अपना पूरा का पूरा Capital Budgeting का चैप्टर। थैंक यू बच्चों।